नमस्कार आदाब, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे सबसे प्यारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म PhysicsWallah Hindi Medium पर। हम लोग अपनी क्लास टेंथ के प्यारे बच्चों के साथ बात कर रहे हैं और क्लास टेंथ के प्यारे बच्चों के साथ बात करते हुए जो हमारा ज्योग्राफी वाला पोर्शन है, सामाजिक अध्ययन में, सोशल स्टडीज में जो हमारा आप देखते हैं कि ज्योग्राफी वाला पोर्शन है, भूगोल वाला पोर्शन है, उसको लेकर हम लोग आप सभी के साथ आ चुके हैं। हमारी जो क्लास टेंथ के प्यारे बच्चे हैं, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड के हों, बिहार बोर्ड के हों, एमपी बोर्ड के हों, राजस्थान बोर्ड के हों, यूपी बोर्ड के हों, सोशल साइंस के संदर्भ में अगर हम लोग देखें तो जो आपका सिलेबस है वो मोर और लेस सेम ही है और आपके सभी चैप्टर्स को हम लोग अपने इस बोर्ड बूस्टर सीरीज के अंदर कंप्लीट कर रहे हैं। और क्लास टेंथ के प्यारे बच्चों के साथ हमारी जो सीरीज चल रही है इसके अंदर हम लोगों ने हिस्ट्री के बहुत से चैप्टर्स को पढ़ा है, हमने पॉलिटिकल साइंस के बहुत से चैप्टर्स को पढ़ा है और आज की हमारी इस क्लास में आप सभी बच्चों ने करी थी डिमांड के साथ ज्योग्राफी का वो जो कृषि वाला चैप्टर है ना, भूगोल का, वो पढ़वा दीजिए। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए आपके सामने पेश किया जा रहा है। आप देख पा रहे हैं दोस्तों, चैप्टर का नाम है कृषि और बहुत अच्छे तरीके से इस चैप्टर से संबंधित बहुत सारी बातों को आप लोगों के सामने हम लोग रखने वाले हैं। तो क्या-क्या चीजों को पढ़ा जाएगा, किस-किस चीजों को हम लोग अध्ययन करेंगे, बहुत सारी चीजें आपको यहां पर सीखने को मिलने वाली हैं दोस्तों, बहुत इंटरेस्टिंग चीजें होंगी। ठीक है जी, तो कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से ये जो पूरा का पूरा हमारा कृषि वाला अध्याय है इसको हम लोग समझेंगे। मैं आपसे पूरी आशा और उम्मीद करता हूं कि अगर आप लोग इस पूरे चैप्टर को देख लेते हैं हमारी आज की इस क्लास को, तो आपके सामने किसी भी तरीके का कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन इस चैप्टर से नहीं रहने वाला। <clears throat> शुरुआत करते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले यही डिस्कस करते हैं कि हमारी आज की इस क्लास में मुख्य तौर पर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। वैसे तो पूरा का पूरा चैप्टर जो है शुरुआत से लेकर आखिर तक हम लोग कंप्लीट कर ही लेंगे हमारी आज की इस क्लास में, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, क्या-क्या पढ़ेंगे हम लोग। सबसे पहले कृषि क्या होती है यही देखेंगे। उसके बाद हमारे प्यारे भारत के अंदर कृषि करने के क्या-क्या तरीके हैं, क्या-क्या प्रकार हैं, उनको देखेंगे। अब एक शब्द यहां पर आपके सामने लिखा है जिसे कहा जा रहा है शस्य प्रारूप। भाई शस्य प्रारूप का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि मौसम के आधार पर खेती करना, मौसम के आधार पर खेती करना। हमारा जो प्यारा भारत है यहां पर सर्दी गर्मी बारिश के आधार पर खेती होती है। इनको क्या कहा जाता है, यहां पर कौन सी फसलें उगती हैं, उनको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद हम लोग भारत के अंदर जो हमारी मुख्य फसलें हैं, मुख्य फसलें का मतलब वो फसलें जिनको आप और हम खाते हैं, है ना जी, ये कहां कहां पर उगती हैं, इनके लिए कौन कौन से तापमान की जरूरत होती है, कितनी बारिश की जरूरत होती है, इनकी खेती किस तरीके से की जाती है, इस पर यह हमारा पूरा का पूरा अध्याय होने वाला है। तो दोस्तों इस तरीके से हमें इस पूरे अध्याय को पढ़ना होगा। हमारा जो पूरा का पूरा चैप्टर है वो उसके अंदर कंप्लीट हो जाएगा। इसी के साथ जो हमारी हरित क्रांति है उसको देखेंगे और उसी के साथ साथ वैश्वीकरण, ग्लोबलाइजेशन ने कैसे हमारी भारत की खेती को प्रभावित किया, दुनिया की खेती को प्रभावित किया, उसको समझने की कोशिश आपके साथ करेंगे। बहुत बड़ा चैप्टर होने वाला है और बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है और बहुत सारी चीजें आपको इस चैप्टर के संदर्भ में सीखने को मिलेंगी। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले क्यों ना हम लोग इस शब्द को जो आपके सामने यहां पर लिखा है, चैप्टर का नाम ही है दोस्तों, जिसे हम लोग कह रहे हैं कृषि। क्या कोई ऐसा हमारा राज दुलारा है जिसे कृषि का अर्थ नहीं पता? ऐसा हो ही नहीं सकता।
आप सभी बच्चे जानते हैं कि कृषि का मतलब क्या होता है दोस्तों। साधारण शब्दों में अगर हम लोग इसे कहें तो इसे हम लोग किस तौर पर देखते हैं, इसे हम लोग खेती कहते हैं। क्या कहते हैं भैया जी? हमारे पास खेत हैं, उसके अंदर फसलों को उगाया जाता है, इसी को हम लोग कृषि या फिर खेती कहते हैं। और अगर हम लोग देखें जो हमारा प्यारा भारत है, ये खेती के संदर्भ में एक बहुत ही महत्वपूर्ण देश है। जी हाँ, हमारे प्यारे भारत के अंदर अगर आप लोग देखें लगभग आधे से अधिक, दो तिहाई अगर हम लोग देखें, यानी कि लगभग सत्तर प्रतिशत जो जनसंख्या है हमारे प्यारे भारत की, वो खेती में आप देखते हैं कि प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष तौर पर लगी हुई है। यानी कि हर सौ में से सत्तर लोग जो हैं वो आपको खेती के कामों के अंदर काम करते हुए दिखते हैं। तो भारत की अधिकतर जो जनसंख्या है वो अभी भी खेती काम करती है, खेती के काम में अग्रसर है। कृषि को अगर हम लोग देखें, कृषि को हम लोग क्या कहते हैं इंग्लिश में, इसको Agriculture कहा जाता है। और अच्छा, पेपर में क्या किया जाता है दोस्तों, आपसे ना इस Agriculture शब्द का अर्थ पूछ लिया जाता है। सबसे पहले इसके अर्थ को समझ लेते हैं। भाई एग्री का मतलब क्या होता है दोस्तों? एग्री का मतलब होता है भूमि। एग्री का मतलब क्या होता है? भूमि। और कल्चर का मतलब क्या होता है दोस्तों? कल्चर का मतलब होता है खेती। अर्थात ऐसी भूमि या फिर ऐसी जमीन जहां पर खेती की जाती है उसी को हम लोग Agriculture कहते हैं। तो भारत दुनिया का एक बड़ा देश है जहां पर बड़ी मात्रा में खेती की जाती है। लगभग सत्तर प्रतिशत पॉपुलेशन भारत की खेती कर रही है। Agriculture इसे अंग्रेजी में कहते हैं और Agriculture का क्या अर्थ है उसको हमने आपके सामने पेश किया। चलिए, यहां तक तो हमने कृषि शब्द को समझा। अब समझने की कोशिश करते हैं कि कृषि के प्रकार किस तरीके से हैं। पेपर में ये सवाल पूछा जाता है कि कृषि के कितने प्रकार हैं, ये बताइए। जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा भारत कृषि के संदर्भ में एक बहुत ही बड़ा देश है और प्राचीन समय से ही अगर हम लोग देखें कि हड़प्पन सभ्यता के समय से ही, है ना, हजारों साल पीछे से ही अगर हम लोग देखें तो भारत में बड़े स्तर पर खेती की जाती रही है। और खेती समय के हिसाब से क्या हुआ है, आप देखते हैं कि बदलती हो, बदल गई है, है ना। तो अगर हम लोग भारत में देखें जो हमारी कृषि की पद्धति है, ये एक प्राचीन क्रिया है। प्राचीन क्रिया का मतलब भैया हजारों सालों से हम देखते आ रहे हैं कि खेती भारत में की जा रही है और ये जो खेती है ये समय के हिसाब से बदली है। तकनीक आती चली गई, टेक्नोलॉजी आती चली गई, मशीनें आती चली गई और जो हमारी खेती करने का तरीका है ये प्राचीन समय से हम लोग देखते हैं कि बदलता गया। भारत में कृषि करने के, खेती करने के आप अलग अलग तरीके देखते हैं। क्या कहा जाता है पेपर में पूछा जाता है। एक तरीका कहलाता है प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि, एक तरीका कहलाता है गहन जीविका कृषि, एक तरीका कहलाता है वाणिज्यिक कृषि और एक तरीका कहलाता है रोपण कृषि, है ना। अब ये क्या होती है, इनको हम लोग आपके सामने एक एक कर कर समझने की, समझाने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, समझ में आया? चलिए, तो भारत के अंदर की जाने वाली जो हमारी खेती के अलग अलग तरीके हैं उनको एक एक कर कर हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो तरीका है उसको हम लोग कह रहे हैं प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि। क्या कहा जा रहा है दोस्त? इसको कहा जा रहा है प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि। ठीक है जी, इसके आगे हमने कृषि भी लिख दिया। प्रारंभिक का मतलब क्या होता है?
प्रारंभिक का मतलब होता है शुरुआत से की जाने वाली कृषि, है ना भाई। ऐसी प्रकार की खेती, ध्यान से सुनिएगा, ऐसी प्रकार की खेती जो एक छोटे से खेत में की जाती है। आप देखते हैं कि ऐसी खेती जो एक छोटे से खेत में की जाती है। अगर कोई किसान है जो एक छोटे से खेत में खेती कर रहा है, कृषि कर रहा है, और उसके पास जो साधन है, जो संसाधन है वो पुराने हैं, भैया जी वो लकड़ी के हल को यूज कर रहा है, उसके पास बैल है, वो ट्रैक्टर को प्रयोग में नहीं ला रहा। ऐसी खेती जो छोटे से खेत में की जाती है और उसके अंदर जो किसान होता है वो पुराने जो औजार होते हैं, क्या होते हैं दोस्तों, जो पुराने औजार होते हैं उसी को क्या करता है, यूज करता है, बैल का प्रयोग करता है, लकड़ी के हल का प्रयोग करता है। और इस खेती में जो भी उपज पैदा होती है, इस प्रकार की खेती से जो भी फसल पैदा होती है, उस फसल को यह परिवार सिर्फ अपने प्रयोग के लिए लाता है। आपने देखा होगा बहुत से ऐसे गांव के अंदर इलाके होते हैं, खेत होते हैं जहां पर किसान सिर्फ उतनी ही फसल उगाते हैं जिससे उनका और उसके परिवार का पेट भर जाए। इसको क्या कहा जाता है, इस प्रकार की कृषि को हम लोग प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। जीवन निर्वाह मतलब भैया जी जिंदगी गुजर जाए उतनी ही खेती हमें करनी है। तो प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि छोटे खेत में की जाती है। इसमें जो किसान भाई होता है वो पुराने लकड़ी के जो हमारे औजार होते हैं, आदीम जो हमारे औजार होते हैं, उनका प्रयोग करता है। इसमें परिवार के और सदस्य भी लगे होते हैं और छोटे खेत में ये की जाती है और इसके जरिए सिर्फ परिवार का पेट ही पाला जाता है। यही हमारी प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि कहलाती है। तो खेती का यह सबसे पहला प्रारूप है। ये जो हमारी प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि है, इसके अंदर अगर हम लोग देखें तो आप देखते हैं कि ये मानसून के आधार पर, मानसून का मतलब क्या है भैया, बारिश के आधार पर, है ना। तो जब बारिश ज्यादा होती है तो आप देखते हैं कि इस छोटे खेत में बड़ी मात्रा में, बड़े स्तर पर आप लोग देखते हैं कि खेती को किया जाता है। तो भारत में जो सबसे पहले प्रकार की खेती है जिसे हम लोग कह रहे हैं प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि, छोटे खेत में की जाती है और जलवायु के हिसाब से अलग अलग जगहों पर जहां पर ठंडी है वहां पर अलग प्रकार से फसल को उगाया जाता है प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि में, जो गर्म इलाके हैं वहां पर अलग प्रकार की फसल को उगाया जाता है। ठीक है दोस्तों, छोटे खेत में की जाने वाली ऐसी खेती जिसके जरिए एक परिवार सिर्फ अपने पेट को पाल सकता है, जिसमें पुराने औजारों का प्रयोग किया जाता है, इसी को हम लोग प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। क्लियर हुआ? आगे बढ़े कि नहीं बढ़े? चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं। तो भारत में की जाने वाली ये हमारी सबसे पहली प्रकार की कृषि है जिसे हम लोगों ने प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि कहा। अब प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि से आपको दूसरे प्रकार की कुछ और तरीके से भी हमारे प्यारे भारत के अंदर खेती की जाती है और इस प्रकार की जो ये खेती है ये सिर्फ हमारे प्यारे भारत में ही नहीं, दुनिया के अलग अलग देशों में भी की जाती है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। क्या कहा जाता है इसको? इसको कहा जाता है कर्तन दहन, है ना। दहन से आप लोग समझ पा रहे हैं दोस्तों, दहन का मतलब क्या होता है? दहन का मतलब होता है जलाना। ठीक है भैया, जलाकर खेती करना, है ना। हमारे प्यारे भारत के अंदर बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पर आप देखते हैं कि जलाकर खेती की जाती है और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कर्तन दहन प्रणाली कहते हैं, कर्तन दहन की खेती कहते हैं। इसमें होता क्या है, इसमें मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि कोई खेत है, कोई जमीन है, वहां पर छोटे छोटे पौधे हैं। आप देखते हैं कि कोई खेत है, वहां पर छोटे छोटे पौधे हैं। तो जो हमारे किसान भाई हैं, जो हमारे आदिवासी भाई हैं, वो इन इलाकों में जाते हैं और वहां पर मौजूद जो छोटे छोटे पौधे हैं इनमें आग लगा देते हैं। क्या कर देते हैं भैया, जो ये छोटे छोटे खेत हैं इनमें आग लगा देते हैं। और उसके बाद आप लोग क्या देखते हैं कि जब ये पूरी की पूरी वनस्पति यानी कि जो छोटे छोटे पौधे होते हैं, जब वो जल जाते हैं वहां पर राख बन जाती है। जब आप किसी चीज को जलाते हैं तो वो राख बन जाती है। तो किसान खेत में पहुंचे और वहां पर पहुंचने के बाद जो पौधे मौजूद थे उस पौधे के अंदर क्या किया गया, आप लोग देखते हैं कि उस पौधे को आग लगा दी गई। और आग लगाने के बाद हम लोग देखते हैं कि जब वो जल गए पौधे तो उसके बाद राख बनती है। उस राख को क्या किया जाता है, उस राख को उसी खेत की मिट्टी में मिला दिया जाता है और उसको कैसे यूज किया जाता है, उसको खाद के तौर पर प्रयोग किया जाता है। क्या किया जाता है, खाद के तौर पर प्रयोग किया जाता है, है ना। और जब ये जो हमारी कर्तन दहन प्रणाली वाली खेती होती है, इसके अंदर आप लोग देखते हैं कि जो जमीन होती है उसको मुख्य तौर पर क्या किया जाता है, अगर किसान ने, अगर आपके जो खेती करने वाला व्यक्ति है उसने एक बार एक जगह पर जलाकर खेती की तो फिर वो उसे काफी समय के लिए छोड़ देता है और फिर दूसरी जगह पर वो खेती के लिए जाता है। तो कर्तन दहन प्रणाली में मुख्य तौर पर हम देखते हैं कि जलाकर खेती की जाती है और इसके जरिए क्या किया जाता है, मुख्य तौर पर इस प्रकार से ही खेती को किया जाता है। और भारत में यह भी खेती करने का एक बहुत ही पुराना तरीका है। अच्छा, और जब खेती की जाती है किसी क्षेत्र विशेष में, मान लीजिए कि ये खेत है और इस खेत के अंदर फसल को जलाकर खेती की गई। अब फसल जो जल गई, जलने के बाद आप लोग देखते हैं कि कुछ समय के लिए इस स्थान को छोड़ दिया जाता है जब यहां पर फसल उग जाती है, फिर काफी समय बाद वापस आया जाता है। क्यों वापस आते हैं? ताकि ये जो जमीन की शक्ति है, जमीन की जो अपनी उर्वरकता है, जमीन की जो अपनी शक्ति है वो बरकरार रहे। तो भारत में दूसरे तरीके से जो खेती की जाती है उसको हमने देखा कर्तन दहन प्रणाली से हम लोग कहते हैं। ठीक है, तो दोस्तों भारत के अंदर तो इसे हम लोग किस नाम से पुकार रहे हैं, हमारे प्यारे भारत के अंदर तो हम लोग इसे कर्तन दहन प्रणाली के नाम से पुकार रहे हैं, लेकिन दुनिया के अलग अलग देशों में इसी प्रकार की जो खेती है उसको अलग अलग नाम से पुकारा जाता है, है ना। तो कर्तन दहन प्रणाली भी इसे कहते हैं। भारत के अलग अलग इलाकों में इसको अलग अलग नाम से भी पुकारा जाता है और आपके पेपर में इसके बारे में पूछा जाता है, है ना। वही आग लगाकर खेती करने की बात हो रही है। तो यहां पर इसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसको झूम खेती भी कहते हैं। आप लोगों ने जरूर सुना होगा झूम खेती। मुख्य तौर पर ये जो झूम खेती है ये वही आग लगाकर खेती करनी करने का तरीका है। असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड नागालैंड में हम लोग क्या देखते हैं दोस्तों, इसको झूम खेती के नाम से पुकारते हैं। पामूल इसे कहा जाता है, कहां पर? मणिपुर, हमारा जो मणिपुर राज्य है वहां पर। इसे दीपा नाम से भी पुकारा जाता है, कहां पर? बस्तर, झारखंड का जो हमारा क्षेत्र है, अंडमान निकोबार जो हमारे आइलैंड है, वहां पर हम लोग इसे इस प्रारूप के अंदर क्या देखते हैं दोस्त, देखते हैं। उसी के साथ साथ हम लोग देखें कि जो हमारा बेवर या दाहिया, इसे यह भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश में इसी प्रकार से जब जलाकर खेती की जाती है तो उसे बेवर या दाहिया कहा जाता है। आंध्र प्रदेश में इसी प्रकार से जो खेती की जाती है उसे पोंडू या पेडा कहा जाता है।
उड़ीसा के अंदर अगर हम लोग देखें दोस्तों, वहां पर इसे पामा, दाबी या फिर कोमन के नाम से पुकारा जाता है। हमारे जो पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट का मतलब कि अगर आप लोग भारत के मानचित्र को देखें, ये जो हमारा समुद्र का किनारा है जो पश्चिम दिशा में है, वहां पर वहां के इलाकों में जब इस प्रकार की खेती की जाती है तो इसे क्या कहा जाता है दोस्त, इसे कुमारा कहा जाता है। राजस्थान में जो दक्षिण का इलाका है, जो सदन हमारा राजस्थान है, वहां पर भी इस प्रकार की खेती की जाती है आग जलाकर, और इसे वालेर या फिर वल्टार कहा जाता है। और हिमालय के क्षेत्र में जो हमारे पहाड़ी इलाके हैं वहां पर भी इस प्रकार की खेती होती है और उसे खी कहा जाता है। ठीक है, तो अलग अलग इलाकों में मुख्य तौर पर इसे किस किस नाम से पुकारा जाता है उसको हमने आपके सामने रख दिया। पेपर में सवाल बनता है कि झूम खेती क्या होती है या फिर पामूल खेती क्या होती है, तो आप लोग घबराए नहीं, इसे कर्तन दहन प्रणाली वाली खेती ही कहते हैं। भैया जी आग लगाकर खेती करना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आपके सामने अब अगला सवाल पेश करते हैं। बहुत अच्छे तरीके से हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आपको लेके जा रहे हैं। भारत में की जाने वाली ये तीसरे प्रकार की खेती है, है ना। अब तक दो प्रकार की खेती पढ़ चुके, प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि और कर्तन दहन प्रणाली, और उसके क्या क्या अलग अलग नाम है उसको डिस्कस किया। यहां पर अब हम लोग आगे बढ़ते हुए आप सभी के साथ डिस्कशन करेंगे गहन जीविका कृषि। गहन जीविका कृषि, भैया गहन जीविका कृषि अगर आप लोग यहां पर स्क्रीन पर देखें, ये जो खेत मैं आपको दिखा रहा हूं छोटा है कि बड़ा है? आप कहेंगे कि सर ये तो बहुत बड़ा है। जी हां, ऐसी प्रकार की खेती या फिर ऐसी प्रकार की कृषि जो बहुत बड़े भूभाग पर की जाती है, ऐसी प्रकार की फसल जो बहुत बड़े भूभाग पर उगाई जाती है और जहां पर बहुत ज्यादा आबादी होती है, ऐसे इलाके जहां पर बहुत ज्यादा जनसंख्या है और उसी के साथ साथ वहां पर बड़े बड़े खेत हैं, है ना, बड़े बड़े आप खेत देखते हैं। इसी प्रकार की खेती को हम लोग क्या कहते हैं? इसी प्रकार की खेती को हम लोग गहन जीविका कृषि कहते हैं। ऐसी खेती, ऐसी कृषि जो बड़े बड़े खेतों में की जाती है और जहां पर बहुत ज्यादा पॉपुलेशन होती है, इस प्रकार की खेती को हम लोग गहन जीविका कृषि कहते हैं। इस प्रकार की फसल में क्या किया जाता है, आप लोग देखते हैं कि केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है, रसायन का प्रयोग किया जाता है ताकि फसलों को खराब होने से बचाया जा सके। और क्योंकि बड़े बड़े खेत हैं और इन पूरे बड़े बड़े खेतों के अंदर पानी पहुंचाने की जरूरत होती है, तो यहां पर सिंचाई की भी अत्यधिक व्यवस्था की जाती है। सिंचाई का मतलब कि नहर से, नदी से पानी को खेतों तक पहुंचाने की कोशिश की जाती है। अच्छा, ये जो हमारी गहन जीविका प्रणाली है, ये जो हमारी गहन जीविका कृषि है ना, इसके अंदर एक आप देखते हैं कि समस्या है, और वो क्या समस्या है, आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर कि जब किसी खेत को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में दिया जाता है ना, तो जो खेत का आकार होता है वो आप क्या देखते हैं कि वो छोटा होता चला जाता है। कैसे? मान लीजिए कि भैया जी एक किसान है और उसके पास 100 एकड़ की जमीन है, है ना, 100 एकड़ की जमीन है। अब उसके दो बेटे हुए और उस किसान ने क्या किया भैया, 50 एकड़ एक बच्चे को दे दी, 50 एकड़ एक बच्चे को दे दी। तो जब नई जनरेशन के पास आई तो जमीन का आकार कम हो गया। ऐसे ही आप देखते हैं कि अब इस व्यक्ति के भी एक बेटा हुआ तो इस, इस, इस व्यक्ति ने भी क्या किया, अपने बेटे को बांट दी, है ना। और आप देखते हैं कि फिर धीरे धीरे जो जमीन का आकार होता है वो आपको छोटा होता हुआ दिखता चला जाता है। तो जह, जो गहन जीविका कृषि करने वाले हमारे किसान हैं, जब वो पीढ़ी दर पीढ़ी अपनी जमीन को बांटते हैं, अपने जनरेशंस के अंदर, अपनी बच्चों के अंदर, तो आप देखते हैं कि जो उनके भूखंड है, उनकी जो जमीन है, उसका आकार छोटा हो जाता है और आखिर में जो आने वाली जनरेशन होती है उनके पास तो बहुत कम आप देखते हैं कि जमीन बचती है। और इसीलिए जो पुराने जमाने में बड़े बड़े खेतों के मालिक हुआ करते थे, आज के समय में आप देखते हैं कि इस प्रकार के जो किसान थे अब वो किसी और रोजगार की तलाश में हमें दिखते हैं। तो भारत में की जाने वाली ये हमारी तीसरी प्रकार की खेती है जिसे हम लोग गहन जीविका कृषि के नाम से पुकार रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से हमने इसको आपके सामने रखा दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। एक और प्रकार की खेती हमारे प्यारे भारत में होती है। अब तक तीन प्रकार की खेतियां देख चुके हैं, ये हमारी चौथी प्रकार की खेती है, इसे हम लोग कह रहे हैं वाणिज्यिक कृषि। क्या कहा जा रहा है इसे? इसे हम लोग कह रहे हैं वाणिज्यिक कृषि। वाणिज्यिक कृषि का मतलब क्या होता है दोस्तों कि एक ऐसी प्रकार की खेती जो इसीलिए की जाती है ताकि इससे जो फसल पैदा हो ना, इसको बेचकर पैसा कमाया जाए। वाणिज्यिक का मतलब क्या होता है भैया? व्यापार। क्या मतलब होता है दोस्तों? व्यापार। तो ऐसी खेती, ऐसी खेती जब इस ऐसी खेती जिसको करने का ही उद्देश्य ये होता है कि जो भी फसल पैदा होगी ना, उस फसल को हम लोग क्या करेंगे, बेचकर मुख्य तौर पर क्या करेंगे, पैसा कमाएंगे। ऐसी खेती को हम लोग वाणिज्यिक कृषि कहते हैं। और इस प्रकार की खेती में बहुत एडवांस किस्म की जो मशीनें होती हैं उनका प्रयोग किया जाता है। आप देखिए कितना आधुनिक ट्रैक्टर यहां पर आप देख रहे हैं कि प्रयोग में लाया जा रहा है। ऐसी खेती जिसका उद्देश्य यह होता है कि भैया जो भी फसल पैदा होगी इसको हम लोग बेचेंगे और बेचकर लाभ कमाएंगे। इस प्रकार की खेती में हम देखते हैं कि आधुनिक मशीनों का प्रयोग किया जाता है, नई नई एडवांस टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है और इसमें अच्छे प्रकार के बीजों का प्रयोग होता है और कीटनाशकों का प्रयोग किया जाता है। जो खरपतवार नाशक होते हैं, जो छोटी छोटी फसल हमारी असली फसल को खराब करती है, उसको भी यहां से हटाया जाता है। तो एक ऐसी फसल जिसको उगाने का उद्देश्य बेचना ही होता है, जिसमें आधुनिक किस्म के जो आपकी मशीन और तकनीक होती है उसका प्रयोग किया जाता है, जिसमें अच्छे बीजों का प्रयोग किया जाता है, अच्छी खाद का प्रयोग किया जाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, वाणिज्यिक कृषि या फिर व्यापारिक कृषि भी कहते हैं। बढ़ते हैं आगे, समझने की कोशिश करते हैं कि हमारे प्यारे भारत के अंदर मुख्य तौर पर, है ना दोस्तों, हमारे प्यारे भारत के अंदर मुख्य तौर पर वाणिज्यिक कृषि कहां पर की जाती है। भारत के वो कौन से ऐसे इलाके हैं जहां पर खेती करने का मकसद ही ये है कि हमारे पास जो भी फसल पैदा हो भैया इसको बेचें और पैसा कमाएं और लाभ कमाएं। तो अगर आप लोग मुख्य तौर पर देखें कि जो हमारे भारत के ज्यादा संपन्न वाले खेती वाले इलाके हैं, जैसे हमारा पंजाब हुआ, उसी के साथ आप देखते हैं कि हरियाणा हुआ, उसी के साथ हम देखते हैं कि जो हमारा वेस्टर्न उत्तर प्रदेश हुआ, है ना, पश्चिमी उत्तर प्रदेश हुआ, महाराष्ट्र के जो हमारे इलाके हुए, ये जो हमारे क्षेत्र हैं, यहां पर आप लोग देखते हैं कि यहां पर बड़े पैमाने पर वाणिज्यिक कृषि की जाती है। उसी के साथ तमिलनाडु का हमारा क्षेत्र हुआ, आंध्र प्रदेश का हमारा इलाका हुआ, यहां पर भी जो फसलों को उगाया जाता है उसका उगाने का उद्देश्य यही है कि भैया इससे व्यापार किया जाएगा।
तो भारत में की जाने वाली ये हमारी एक और प्रकार की फसल थी और इसमें आधुनिक प्रकार के हमने क्या देखा दोस्तों, तकनीक का प्रयोग होते हुए देखा। आगे बढ़े, यहां तक कोई कंफ्यूजन आपके सामने? मेरे हिसाब से आपके सामने कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। बहुत अच्छे तरीके से हम लोग हर चीज को आपके सामने रख ही रहे हैं। ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है। अभी तक हमने खेती के अलग अलग प्रकारों के बारे में डिस्कशन किया है, एक प्रकार हमारा और बढ़ता है दोस्तों, उसको भी देख लेते हैं। इसको कहा जाता है रोपण कृषि। पेपर में सीधा सवाल पूछा जाता है ऐसे ही कि वाणिज्यिक कृषि क्या है, कर्तन दहन प्रणाली क्या है, सीधा सवाल बनता है। और आपने अब हर चीज को समझ लिया है और इसी तरीके से सवाल बनेंगे। जैसा आपको बताया है वैसे ही पट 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 आंसर लिख दीजिएगा, पूरे नंबर, अरे भैया पूरे नंबर ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। यहां पर अगर आप लोग देखें, सवाल है कि रोपण कृषि क्या है, है ना, या फिर पूछा जाता है कि रोपण कृषि से क्या तात्पर्य है, अलग अलग तरीके से सवाल बनता है, इसको समझ लेते हैं। अब तक की हमने जितनी भी फसलों के बारे में देखा, अब तक की हमने जितनी भी खेती करने के तरीकों को देखा, आप वहां पर एक चीज देखते हैं कि क्या किया जाता है। आप ये देखते हैं कि बीज होते हैं, छोटे छोटे बीज होते हैं। इन बीज को क्या किया जाता है, आप देखते हैं कि इन बीज को जमीन में डाल दिया जाता है, फिर उसको पानी वानी दिया जाता है और उसके बाद खेती की जाती है। ये जो रोपण कृषि होती है ना दोस्त, रोपण कृषि के अंदर अगर आप लोग देखें जो खेती है वो थोड़ी अलग तरीके से होती है। क्या यहां पर आपको बीज दिख रहा है दोस्तों? नहीं, रोपण कृषि के अंदर बीज का प्रयोग नहीं किया जाता, यहां पर पौधों के जरिए खेती की जाती है। कि मान लीजिए आपको क्या करना है, चाय उगानी है, तो आपके पास चाय का बीज नहीं है, आपके पास चाय के पौधे हैं, उन पौधों को आप लगा रहे हैं और उसके जरिए खेती की जाती है। रोपण कृषि का मतलब क्या है? रोपण कृषि का मतलब है कि हम बीज के बजाय, कि हम बीज का प्रयोग नहीं करेंगे दोस्त, हम बीज के बजाय क्या करते हैं, छोटे छोटे पौधे जो होते हैं, जिस फसल को हम उगा रहे हैं उसको लगाते हैं। तो बीज के बजाय पौधों का प्रयोग किया जाता है। और ये जो आपकी रोपण कृषि है ये भी आप देखते हैं कि ये बहुत ही बड़े भूभाग में की जाती है। तो जिन इलाकों में रोपण कृषि की जाती है, पौधे लगाकर खेती की जाती है, ये बड़े बड़े खेतों में की जाती है और इसमें बीजों का प्रयोग नहीं होता। जो हमारे किसान भाई होते हैं वो मुख्य तौर पर आपको दिखता है कि पौधे लगाते हुए दिखते हैं। इस प्रकार की खेती में ना बहुत ज्यादा पूंजी लगती है, बहुत पैसा लगता है, क्योंकि ये जो फसल होती है ये मौसम से खराब हो जाती है, तो इसको संभालने की जरूरत होती है, बहुत ज्यादा पैसा लगाने की जरूरत होती है और बहुत अच्छे कामगारों, कामगारों का मतलब होता है अच्छे मजदूरों की जरूरत होती है जो इस प्रकार की फसल को सही तरीके से निकाल सके। ये जो हमारी रोपण कृषि है ना, इसके जरिए जो भी फसल उगती है उसको भी मुख्य तौर पर बेचा ही जाता है, है ना। तो जो हमारी रोपण कृषि से पैदा होने वाली बहुत सी फसलें हैं उनको मुख्य तौर पर क्या किया जाता है, आप देखते हैं कि उनको बेचने के लिए ही प्रयोग में लाया जाता है, उनको बेचने के तौर पर ही प्रयोग में लाते हैं। अब सवाल आपके दिमाग में जरूर आ सकता है कि सर जी तनिक ये तो बता दीजिए कि कौन कौन सी फसलें हैं जो हम रोपण कृषि के जरिए उगाते हैं, यानी कि बीज का प्रयोग नहीं करते, हम लोग क्या करते हैं, हम पौधों के जरिए उगाते हैं। तो हमारी जो चाय हुई दोस्तों, हमारी चाय हुई, कॉफी हुई, रबड़ हुई, गन्ना हुआ, है ना, केला, ये सभी जो हमारी फसलें हैं ये पौधे के द्वारा ही उगाई जाती है। कहां कहां पर अगर आप लोग देखें कि हम लोग रोपण कृषि मुख्य तौर पर करते हैं, हमारा जो तमिलनाडु क्षेत्र हुआ, हमारा जो तमिलनाडु इलाका हुआ, कर्नाटक का जो क्षेत्र हुआ, वहां पर कॉफी उगाई जाती है। ऐसे ही जो हमारा वेस्ट बंगाल का इलाका हुआ, वहां पर हम लोग चाय को उगाते हैं।
है ना। अच्छा, ये जो मैप वाला जो आपका पोर्शन है इसको लेकर आप बिल्कुल भी मत घबराइएगा। हम एक स्पेसिफिकली क्लास करेंगे, हम एक अपनी क्लास करेंगे जिसके अंदर ज्योग्राफी के, हिस्ट्री के, कक्षा 10 के अंदर आपके जितने भी मैथ के जितने भी आपके मैप्स के आंसर क्वेश्चंस होंगे, मानचित्र से संबंधित आपके सवाल होंगे, उनको हम लोग करने वाले हैं। तो अभी तो सिर्फ हम इनकी पहचान देख रहे हैं, उसमें किस तरीके से क्वेश्चंस को पूछा जाता है वो भी कर लेंगे, तो उसको लेकर आप बिल्कुल भी घबराइएगा मत, ठीक है। अभी बस यहां पर हमें समझना है कि कौन कौन से इलाकों में हम रोपण कृषि करते हुए देख लेते हैं, ठीक। तो यहां तक तो हमने भारत में की जाने वाली जो हमारी फसल है उनके अलग अलग प्रकारों को देखा है ना दोस्तों। यहां पर हमारे भारत में किस किस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, मुख्य तौर पर अपनी फसलों को उगाते हैं, उसके बारे में हमने डिस्कशन किया। भारत में जो फसलें उगती हैं, भारत के अंदर जो खेती की जाती है वो मौसम के आधार पर होती है। ये पूरा पोर्शन यहां तक कंप्लीट हुआ। रोपण कृषि, वाणिज्यिक कृषि, कर्तन दहन वाली कृषि, झूम खेती क्या है, प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि क्या है, उसको समझा। समझ में आया ना? आया कि नहीं आया? आया होगा दोस्तों। बढ़ते हैं आगे और यहां पर अब हम लोग आपके साथ क्या डिस्कस करेंगे दोस्तों। यहां पर लिखा है शस्य प्रारूप। शस्य प्रारूप का मतलब क्या होता है, चलिए समझने की कोशिश यहां पर हम लोग आपके साथ कर लेते हैं। भैया शस्य प्रारूप का मतलब होता है मुख्य तौर पर कि मौसम के आधार पर हम लोग क्या करते हैं, भारत में फसलों को उगाते हैं। हमारी जो फसल होती है वो मुख्य तौर पर मौसम के आधार पर होती है। और भारत में हमें तीन प्रकार का मौसम दिखता है, है ना। कौन कौन सा मौसम दिखता है भैया? हमें दिखती है सर्दी, है ना, उसी के साथ हमें दिखती है गर्मी, और उसी के साथ हमें क्या दिखती है दोस्तों, बरसात, है ना। तीन प्रकार का मौसम हमें दिखता है और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, शस्य प्रारूप कहते हैं। जो हमारा भारत का क्रॉपिंग पैटर्न है, जो खेती करने का तरीका है, वो मौसम के आधार पर है। भारत में तीन प्रकार की हमें मौसम दिख जाते हैं, सर्दी, गर्मी और बारिश। इसमें अलग अलग प्रकार की फसलें उगती हैं और इनको अलग अलग नाम से पुकारते हैं। इसकी कहानी को आपके सामने डिस्कस करते हैं। आप लोगों ने जरूर सुना होगा रबी की फसल, रबी की फसल, है ना। अब ये रबी की फसल क्या होती है, रबी की फसल से क्या तात्पर्य है, रबी की फसल की पूरी कहानी क्या है, चलिए आपके सामने हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आप लोग देखिए भैया, भारत में वो फसल, भारत में हमारी वो फसल जो हम क्या करते हैं जाड़े में। जाड़े का मतलब क्या होता है? अरे भैया जी जाड़ा हो रहा है, जरा हाथ क्या कर लें, सेक लें, ऐसा करते हैं सर्दी के अंदर बहुत सारे लोग, आपको पता है जी हाँ, जाड़े का मतलब होता है सर्दी, है ना दोस्तों। तो भारत में वो हमारी फसल जो हम सर्दी में उगाते हैं, वो हमारी फसल जिसको हम लोग सर्दी में बोते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, रबी की फसल कहते हैं, ठीक है। इसे जाड़े की फसल भी कहा जाता है, सर्दी की फसल भी कहा जाता है, या फिर इसे रबी भी कहते हैं। बहुत मशहूर नाम है इसका रबी, है ना। तो रबी जो हमारी फसलें होती हैं वो सर्दी के मौसम में बोई जाती हैं या फिर जाड़े के मौसम में हम इसे बोते हैं। अच्छा, इसकी बुआई कब होती है, किस महीने में हम इसे बोते हैं, ये भी सवाल बनता है। मुख्य तौर पर अगर आप लोग देखें कि जो अक्टूबर से दिसंबर का महीना होता है, इसी में तो ठंडी पड़ती है, इसी में तो ठंड ज्यादा होती है। तो अक्टूबर से दिसंबर का जो हमारा महीना होता है, इसके अंदर जब हम फसल को उगाते हैं तो इस प्रकार की फसल को हम लोग रबी की फसल कहते हैं या फिर जाड़े की फसल कहते हैं। और इसकी कटाई कब होती है भैया? जब ये फसल आपने देखा कि इसको हमने अक्टूबर से दिसंबर में बो दिया, इसकी कटाई आप अप्रैल से जून के महीने में होते हुए देखते हैं। सर्दी में बोई जाती है और जून में गर्मी पड़ती है तो गर्मी में इस प्रकार की फसल को हम लोग काटते हुए देखते हैं।
रबी की फसल समझ में आई, जो सर्दी में बोई जाती है। सर्दी में मुख्य तौर पर अक्टूबर से दिसंबर तक जो हम बोते हैं और इसकी कटाई अप्रैल से जून के बीच में आप लोग होते हुए देख लेते हैं। अब सवाल जरूर आ सकता है कि सर जी ये तो बता दीजिए कि कौन कौन सी फसलें हैं रबी से संबंधित। चलिए दोस्तों आपके सामने पूरा चित्र यहां पर रख दिया है। आप देखें कि जो हमारी रबी की मुख्य फसलें हैं कौन कौन सी है। भैया गेहूं हमारा सर्दी में बोया जाने वाला हमारा क्या है, रबी की फसल है। उसी के साथ जो हमारी मटर है ये भी आपको क्या दिखती है दोस्त, रबी की फसल दिखती है। सरसों है ना, सरसों दी रोटी मक्के दी साग आपने सुना होगा है ना, मक्के दी रोटी सरसों सरसों दा साग होता है, उल्टा बोल दिया, ठीक। तो जो सरसों होता है दोस्तों ये भी आपकी रबी सर्दी में बोई जाने वाली फसल है। और भारत में मुख्य तौर पर अगर हम लोग देखें कि भारत के वो कौन से इलाके हैं जहां पर हमें रबी की फसल दिखती है, तो भारत के अंदर आ, हमारे वो इलाके जो सर्दी में फसल को उगाते हैं, पंजाब हुआ, हरियाणा हुआ, जम्मू कश्मीर हुआ, उत्तराखंड हुआ, उत्तर प्रदेश हुआ, ये सभी हमारे जो राज्य हैं वो मुख्य तौर पर रबी की फसलों को उगाते हैं। अच्छा, मानचित्र से संबंधित कोई भी कंफ्यूजन मत रखिएगा, मानचित्र के बारे में हम लोग डिटेल्ड चैप्टर करने वाले हैं, एग्जाम से पहले करेंगे, ट्रिक्स बताएंगे आपको, ऐसे करते करते आपके दिमाग में हर चीज छप जाएगी, ठीक है। तो रबी की फसल जो सर्दी में बोई जा रही है, गर्मी में काटी जा रही है, इसको हमने रबी की फसल कहा। और रबी यानी कि सर्दी के मौसम में इन फसलों को हम लोग उगाते हैं, भारत के इन इन इलाकों में हम लोग इसको उगाते हैं। अगला, तो भारत में खेती मौसम के आधार पर हो रही है। सर्दी में जो खेती हो रही है उसको हमने रबी कहा। भैया दूसरा जो हमें मौसम दिखता है उसे कहा जाता है गर्मी, है ना दोस्तों, गर्मी। तो गर्मी में जिस फसल को हम लोग उगाते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, खरीफ कहते हैं। क्या कहा जाता है इसको, हम लोग खरीफ कहते हैं। ध्यान से सुन लीजिएगा, कंफ्यूजन मत रखिएगा, बहुत सिंपल तरीके से समझा रहे हैं। जो फसल गर्मी में उगाई जाती है उसको एक नाम दे दिया गया है, उसको खरीफ कहा जाता है। गर्मी में मुख्य तौर पर क्या है दोस्तों, कब पड़ती है गर्मी, जून जुलाई में पड़ती है गर्मी। आपको पता है जून जुलाई में बड़ी भयंकर गर्मी आप देखते हैं। तो ये जो हमारी खरीफ की फसल है जो गर्मी में बोई जाती है, जून जुलाई के महीने में आप देखते हैं कि इसको इसको बोया जाता है, गर्मी के मौसम में इसको बोया जाता है। और इसको अगर आप लोग देखें तो मुख्य तौर पर हम लोग देख पा रहे हैं कि इसकी कटाई सितंबर से अक्टूबर तक हो जाती है। तो जब धीरे धीरे सर्दी आनी शुरू हो जाती है, जो खरीफ की हमारी फसलें होती हैं उसको काटा जाना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो गर्मी में जो फसल बोई जाती है उसे खरीफ कहते हैं। ये जून जुलाई के महीने में हम देखते हैं कि इसे बोया जाता है और इसकी कटाई सितंबर से अक्टूबर के महीने में आप लोग होते हुए देखते हैं और इसे गर्मी की फसल भी कहा जाता है, है ना। नाम से ही क्लियर है दोस्तों, ठीक है। अच्छा, तो यहां तक हमने क्या देखा आपके साथ, जो हमारी ये खरीफ की फसल थी इसकी कहानी को आपके सामने रखा। अब तीसरा सवाल आपके सामने आ सकता है, जैसे मैंने बताया कि शस्य प्रारूप का मतलब कि जो हमारी फसलें हैं वो मौसम के आधार पर हो रही हैं। तो गर्मी के मौसम की फसल को देख लिया, सर्दी के मौसम की फसल को देख लिया, रबी और खरीफ को बारिश के मौसम में। तो जो फसल बरसात, बरसात का दिन आया है दोस्तों, है ना। तो वो हमारी फसल मुख्य तौर पर आप देखें कि जो बारिश के मौसम में जब बारिश पड़ती है उस मौसम के आसपास जो फसलें उगाई जाती हैं उनको हम लोग जायद की फसल कहते हैं, है ना। तो बारिश के मौसम के आसपास में बरसात के समय में जब हम लोग क्या करते हैं, जिस फसलों को उगाते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, जायद की फसल कहते हैं। मुख्य तौर पर हमारा तरबूज हुआ, खरबूजा हुआ, खीरा हुआ, जो सब्जियां हुई ना वो मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि इस मौसम के अंदर बोई जाती थी। लेकिन अब इनकी मांग बहुत ज्यादा बढ़ गई है। आज के समय में आप देखते हैं कि ये जो हमारी फल और सब्जियां हैं इनकी मांग बहुत ज्यादा बढ़ गई है। इसीलिए अब ये जो हमारी फसल है ये हमें साल के 12 महीने में आती हुई दिखती है। साल भर आप देखते हैं कि ये आपको बाजारों के अंदर दिख जाती हैं। तो जायद वाली जो फसल है ये बरसात के मौसम में मुख्य तौर पर बोई जाती है। तरबूज, खरबूजा, खीरे, आह भैया <laughs> ठीक है, इस प्रकार की फसलों को हम लोग क्या कहते हैं, जायद की फसल कहते हैं। और ये जो हमारी फसल होती है मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि अब तो पूरे साल हमें देखते हैं। गन्ना जो है दोस्तों वो भी इसी मौसम के अंदर मुख्य तौर पर लगाया जाता है। एक सीधा सवाल पूछा जाता है कि गन्ना किस प्रकार की फसल है, तो गन्ना जो है दोस्तों ये जायद फसल है, ठीक है जी। चलिए, अब यहां तक तो हमने आपके साथ भारत में खेती करने के तरीके क्या हैं उनको देखा। भारत में खेती मौसम के आधार पर होती है, सर्दी, गर्मी, बरसात, क्लियर हो गया, रबी, खरीफ और जायद। अब सवाल यहां से खड़ा होगा, भारत के अंदर हमारे पास जो हमारी मुख्य फसलें हैं, हमारे प्यारे भारत देश के अंदर जो हमारी मुख्य फसलें हैं, एक एक कर कर उनके बारे में हम लोग आप सभी के साथ क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे। तो हमारे प्यारे भारत के अंदर जो हमारी मुख्य फसलें हैं उनके बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। और ये जो हमारी मुख्य फसलें हैं ये भी आपको दो प्रकार से दिख जाती हैं। कैसे दो प्रकार से दिखती हैं? एक कहलाती हैं वो वाली फसलें जो खाद्य फसलें हैं। खाद्य फसलों का मतलब क्या है दोस्तों? खाद्य फसलों का मतलब है वो फसलें जो खाई जाती हैं। और दूसरी कहलाती है दोस्तों क्या? दूसरी कहलाती है अखाद्य फसलें। कुछ ऐसी फसल हम उगाते हैं जिनको खाने के तौर पर प्रयोग में नहीं लाते, है ना। उनका प्रयोग क्या किया जाता है? उनका प्रयोग चीजों को प्रयोग में लाने के लिए किया जाता है। तो अब तक हमने आपके साथ मुख्य तौर पर क्या किया है, आ, हमारे पास जो खेती करने के तरीके हैं उनको डिस्कस किया, भारत में खेती करने का जो मौसम आधारित खेती है उसको देख लिया। अब भारत की जो मुख्य फसलें हैं, खाने वाली फसलें हों वो भी, और जो हमारी ना खाने वाली फसलें जो अखाद्य फसलें हैं उसको आपके सामने रखेंगे। मजा आ रहा है दोस्तों? तो आपको क्लास को पूरे तौर पर करना है, शुरू से आखिर तक करना है। और तो अब भारत की जो महत्वपूर्ण फसलें हैं एक एक कर कर इनकी कहानी को हम लोग आप सभी के समक्ष रख रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज आप सभी को बताया दोस्तों, इस चीज की बहुत ज्यादा डिमांड होती है भारत के अंदर, अधिकतर लोग इस चीज को खाने का शौक रखते हैं, जिसे कहा जा रहा है चावल, है ना। इसको एक नाम से भी पुकारा जाता है, इसको हम लोग धान भी कहते हैं, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। जब चावल उगाया जाता है तो कुछ इस तरीके से दिखता है, आप देख पा रहे हैं, जब चावल उगाया जाता है तो वो कुछ इस तरीके से दिखता है और इसी को धान कहा जाता है और इसी से हमें चावल की प्राप्ति होती है, ठीक है। तो अगर मैं चावल कहूं या धान कहूं, सर जी आप तो कुछ और बता रहे हैं, हमें समझ नहीं आ रहा, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो जब ये फसल उगती है तब इसे हम लोग क्या कहते हैं, धान कहते हैं, इसी से चावल की प्राप्ति होती है, ठीक है।
याद कर लीजिए, चीन के बाद दुनिया में सबसे ज्यादा जो चावल उगाने वाला देश है वो है हमारा पड़ोसी देश चाइना दिखता है दोस्तों, चीन है। और आप देखते हैं कि भारत चावल के अंदर दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तो हमारे प्यारे भारत में चावल दूसरे नंबर पर उगता है पूरी दुनिया के अंदर, बहुत बड़ा है हमारा प्यारा भारत। और प्यारे भारत के अंदर चावल दूसरे नंबर पर उगाया जाता है पूरी दुनिया के हिसाब से। धान या फिर जो चावल की खेती है, इसके लिए हमें अधिक तापमान की जरूरत होती है। बहुत महत्वपूर्ण बात है, इसको ध्यान से सुनिए। कितने तापमान की? उच्च तापमान का मतलब भैया हाई टेम्परेचर चाहिए, ठीक है, थोड़ी ज्यादा गर्मी हमें यहां पर चाहिए। कितना? 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक का तापमान होना चाहिए। 25 डिग्री से लगभग 30 डिग्री तक, तक का जो तापमान होता है, है ना, जहां पर अच्छी गर्मी की उपस्थिति होती है, उन इलाकों के अंदर हम लोग चावल की खेती करते हैं। यहां पर गर्मी तो अच्छी हो ही, उसी के साथ आप देखते हैं कि एक साल में लगभग 100 सेंटीमीटर के आसपास बारिश हो, तो बारिश भी अच्छी होनी चाहिए इस इलाके के अंदर जहां पर चावल की खेती करनी है। और उसी के साथ साथ तापमान भी 25 डिग्री से ज्यादा होना चाहिए। उसी इलाके के अंदर हम लोग चावल या फिर धान की खेती मुख्य तौर पर कर सकते हैं। अच्छा, अब आप देखें कि भारत में बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पर आप देखें कि तापमान तो ज्यादा है, है ना, वहां का तापमान 25 से 30 डिग्री के आसपास है, लेकिन भैया वहां पर ना पानी नहीं है। तो भारत में बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पर तापमान तो ज्यादा है लेकिन पानी नहीं है, तो वहां पर सिंचाई की व्यवस्था से, सिंचाई का मतलब क्या है कि नदी से पानी खेतों तक पहुंचाकर हम लोग क्या कर रहे हैं, चावल की खेती कर रहे हैं, ठीक है। भारत में कौन कौन से इलाके हैं दोस्तों? भारत के अंदर अगर हम लोग देखें कि जो हमारी धान है, है ना, जो हमारी प्यारी धान है, हमारा जो चावल है, वो मुख्य तौर पर आपको दिखता है कि पंजाब हुआ, हरियाणा हुआ, उसी के साथ जो हमारा मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि वेस्टर्न उत्तर प्रदेश हुआ, राजस्थान का जो हमारा इलाका हुआ, यहां पर आप लोग देख रहे हैं कि बड़ी मात्रा में चावल को उत्पादित किया जा रहा है। और राजस्थान में क्योंकि नदी कम है, है ना, तो वहां पर सिंचाई के जरिए ही क्या किया जा रहा है, आप लोग देखते हैं कि चावल या फिर धान की खेती की जा रही है। तो भारत की सबसे महत्वपूर्ण फसल है चावल, खाई जाती है और लोगों को बहुत पसंद है, भैया हमें भी बहुत पसंद है। क्या आप भी चावल का शौक रखते हैं? क्या आप भी चावल पसंद करते हैं? कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब यहां पर हम लोग डिस्कशन करेंगे किस चीज का। यहां पर अब हम लोग आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे भैया जी जिसकी बनती है रोटी आपके और हम सभी के घर में, जिसे कहा जाता है गेहूं। तो गेहूं जब उगता है तो वो कुछ इस तरीके से दिखता है, फिर इसको पीस कर हम लोग आटा बनाते हैं और उसी आटे से हम लोग रोटी को खाते हैं, रोटी प्राप्त करते हैं। अब ये भी भारत के अंदर एक बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है, खाने वाली फसल है, खाद्य फसल है। अगर आपको गेहूं का उत्पादन करना है तो गेहूं के उत्पादन के लिए हमें ऐसी जगह चाहिए जहां का तापमान लगभग, आप देखें कि जहां पर एक साल में लगभग 50 से 75 सेंटीमीटर की बारिश होनी चाहिए। हम हमेशा जो बारिश को मापते हैं वो सेंटीमीटर में मापते हैं, ठीक है। ऐसा इलाका जहां पर 50 से 75 सेंटीमीटर की बारिश हो जाती है, है ना, और वहां पर हम लोग देखते हैं कि दोस्तों वहां पर हम लोग गेहूं का उत्पादन कर सकते हैं। उन इलाकों में गेहूं का उत्पादन अच्छी मात्रा में किया जा सकता है। अच्छा, गेहूं जो होता है ना, ये पाला पड़ने से, पाला का मतलब क्या होता है आप लोगों ने देखा होगा, इसे हम लोग ओस भी कहते हैं। क्या कहा जाता है दोस्त? ओस, है ना। रात के समय में आसमान से आप क्या देखते हैं कि पानी की बूंदें गिरती हैं और ये जो बूंदें होती हैं ये गेहूं की फसल को खराब करती हैं।
पाला पड़ने से यानी कि ओस पड़ने से कहीं ना कहीं गेहूं की फसल को नुकसान होता है, है ना। तो ऐसे इलाके जहां पर 50 से 75 सेंटीमीटर की सालाना बारिश हो और वहां पर बारिश सही तरीके से हो, है ना, हर साल इसी तरीके से होनी चाहिए, समान तरीके से। और यहां पर हम देखते हैं कि ओस पड़ने की वजह से गेहूं की जो फसल है उसमें कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत तबाही आप आते हुए देख लेते हैं, है? अगर हम लोग देखें कि भारत में जो हमारा गेहूं है वो किन किन इलाकों में उगाया जाता है, एक एक कर कर इसको हम लोग आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। तो जो गेहूं के जो हमारे मुख्य उत्पादक इलाके हैं, जो हमारा उत्तर प्रदेश है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश हुआ, है ना, और जो हमारे गंगा के इलाके हुए, गंगा का इलाका मतलब पंजाब, हरियाणा, उसी के साथ दिल्ली का जो आसपास का क्षेत्र हुआ, यहां पर आप लोग देखते हैं कि गेहूं को बड़ी मात्रा में उगाया जाता है। उसी के साथ आप देखें कि जहां पर काली मिट्टी मिलती है, और हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस किया था, आपको याद होगा, जो काली मिट्टी है वो हमें कहां दिखती है, महाराष्ट्र और गुजरात में दिखती है। तो इन इलाकों के अंदर भी आप लोग क्या देखते हैं कि आप मुख्य तौर पर क्या देख लेते हैं दोस्तों, गेहूं के उत्पादन को देखते हैं। तो यूपी हुआ, बिहार हुआ, राजस्थान हुआ, हमारा मध्य प्रदेश हुआ, इन सभी इलाकों के अंदर जहां काली मिट्टी मिलती है वो भी, और जहां पर जलोढ़ मिट्टी मिलती है, जो हमारा पूरा यूपी, बिहार, रा, राजस्थान, उसी के साथ दिल्ली, मध्य प्रदेश का इलाका है, यहां पर भी गेहूं का उत्पादन किया जाता है। तापमान मध्य रहता है और उसी के साथ बारिश 50 से 75 सेंटीमीटर की आसपास होती है। तो इसीलिए हम देखते हैं कि यहां पर हम लोग गेहूं का उत्पादन आप देखते हैं कि करते हैं। अगला सवाल, तो भारत में गेहूं और चावल के बारे में पढ़ा, आ, कितने तापमान की जरूरत है, कितनी बारिश की जरूरत है, भारत के किन किन इलाकों में इनको उगाया जाता है, उसके बारे में डिस्कशन किया। एक और प्रकार की हमारी फसलें होती हैं जिनको खाने के तौर पर हम लोग प्रयोग में लाते हैं, और इस प्रकार की फसल को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसको हम लोग मोटे अनाज कहते हैं। क्या कहा जाता है, मोटे अनाज। ठीक है, चलिए अब मोटे अनाज के बारे में एक एक कर कर आप सभी के साथ हम लोग डिस्कशन करते हैं कि मोटे अनाज से क्या तात्पर्य है। भारत में अगर आप लोग देखें कि जो हमारे देश में कुछ ऐसे अनाज होते हैं जो मोटे आकार के होते हैं, है ना, और इसी वजह से, इनके आकार की वजह से इनको मोटे अनाज वाले हम लोग आ, क्या कहते हैं, फसल कहते हैं। तो भारत में तीन प्रकार के जो हमारे अनाज हैं, जैसे ज्वार हुआ, बाजरा हुआ और रागी हुआ, इनको हम लोग क्या कहते हैं, मोटे अनाज वाले हमारी फसल कहते हैं। ठीक, और इन प्रकार की फसलों में बहुत अच्छी मात्रा में हम लोग क्या देखते हैं, पोषक तत्वों को देखते हैं। इस प्रकार की फसलों में बहुत अच्छी मात्रा में पोषक तत्वों की उपस्थिति होती है और ये किसी भी व्यक्ति के लिए क्या है, संतुलित आहार देती है। तो अगर आप लोग इन इन प्रकार की फसलों को खाएंगे तो इससे जो आपकी बॉडी होती है वो बहुत ज्यादा स्वस्थ रहेगी और आप अच्छे तरीके से क्या कर सकते हैं, अपने जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक, तो भारत के अंदर हमने ये अपने मोटे अनाजों के बारे में देखा। अब एक एक कर कर हमारे ये जो तीनों के तीनों मोटे अनाज हैं, ज्वार, बाजरा, रागी, कहां पर उगते हैं, कितने तापमान में उगते हैं, इनके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। जो ज्वार होता है वो कुछ दिखने में इस तरीके से होता है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं जो हमारा ज्वार है दिखने में कुछ इस प्रकार से है। और भारत में सबसे ज्यादा जो ज्वार का उत्पादन है, पेपर में पूछा जाता है तो बस दिमाग में छाप लीजिए दोस्तों कि ज्वार का उत्पादन भारत में सबसे ज्यादा महाराष्ट्र राज्य में होता है।
और महाराष्ट्र के बाद अगर हम लोग देखें, हमारा जो कर्नाटक राज्य है, सबसे पहले हमने देखा महाराष्ट्र राज्य में हो रहा है, उसके बाद कर्नाटक राज्य में हम होते हुए देख रहे हैं। आंध्र प्रदेश में भी और मध्य प्रदेश में भी हम लोग ज्वार का उत्पादन होते हुए देखते हैं। ज्वार जो है वो मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि आर्द्र है ना, आर्द्र का मतलब कि जहां पर हवा में नमी हो, नमी की उपस्थिति मध्यम मात्रा में हो, ना तो बहुत ज्यादा गर्म हो ना बहुत ज्यादा ठंडा हो। जैसे महाराष्ट्र में क्या कहा जाता है, वहां का टेम्परेचर इक्वल रहता है। तो ऐसे इलाके जहां का तापमान सामान्य रहता है, ना तो बहुत ठंडा ना तो बहुत गर्म, ऐसे क्षेत्रों के अंदर हम लोग देखते हैं कि ज्वार की खेती की जाती है। और इसे सिंचाई की जरूरत नहीं होती, यानी कि ज्यादा पानी की जरूरत नहीं होती, कम पानी के अंदर भी हम लोग ज्वार को उगा सकते हैं और पोषक तत्वों की मात्रा तो ज्वार में होती है। पेपर में पूछा जाता है कि बाजरा क्या है और भारत में बाजरा कहां पर उगता है, इसको उगाने के क्या-क्या तरीके हैं, इसके लिए कितने तापमान की जरूरत होती है। तो याद कर लीजिए दोस्तों कि भारत में सबसे ज्यादा जो बाजरा है, बाजरा जानवर भी खाते हैं और इसको मनुष्य भी खाने के तौर पर प्रयोग में लाते हैं, इसे हम लोग बाजरा कह रहे हैं। भारत में जो बाजरा है वो सबसे ज्यादा राजस्थान में उगाया जाता है। तो राजस्थान भारत का ऐसा राज्य है जहां पर बाजरा सबसे ज्यादा मात्रा में उगाया जाता है। और जो हमारी काली मिट्टी वाले क्षेत्र हैं, है ना, काली मिट्टी वाले मतलब महाराष्ट्र के आसपास के जो क्षेत्र हैं, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा के आसपास के क्षेत्रों में भी बाजरे की खेती की जाती है। सबसे ज्यादा राजस्थान में उगता है बाजरा, इसको मनुष्य भी खाते हैं और पक्ष, पक्षी भी खाते हैं और ये बहुत ज्यादा पोषक तत्व वाला होता है। ये भारत में जहां पर काली मिट्टी ज्यादा है वहां पर उगता है, लेकिन सबसे ज्यादा राजस्थान में आपको उगता हुआ दिख रहा है। तीसरा जो हमारा मोटा अनाज है दोस्तों, इसको हम लोग किस नाम से पुकारते हैं? ये जो हमारा तीसरा मोटा अनाज है इसको हम लोग रागी कहते हैं, है ना। तो भारत के अंदर जहां पर हमें लाल मिट्टी दिखती है, जहां पर हमें काली मिट्टी दिखती है, काली मिट्टी महाराष्ट्र में, गुजरात में दिखती है, आपको याद होगा। लाल मिट्टी हमें हमारे दक्षिण के क्षेत्रों में आसपास दिख जाती है। तो जहां पर हमें लाल मिट्टी, काली मिट्टी और उसी के साथ इन दोनों मिट्टियों की उपस्थिति होती है, वहीं पर हम लोग रागी की उपस्थिति देखते हैं। और भारत में काली मिट्टी सबसे ज्यादा कहाँ है? महाराष्ट्र में ही है, आप सभी को पता है। कुछ इस तरीके से रागी देखने में होता है। तो इसी वजह से रागी क्योंकि काली मिट्टी में उगाया जाता है और काली मिट्टी हमें कहां पर दिख रही है दोस्तों? महाराष्ट्र में दिखती है, तो इसीलिए महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा रागी उगती है। और इसके बाद हम लोग देखते हैं कि जो भारत का प्यारा सा राज्य है तमिलनाडु, यहां पर भी रागी की फसल को उगाया जाता है। तो भारत के अंदर तीन महत्वपूर्ण हमारे मोटे अनाज हुए, ज्वार, बाजरा और रागी। ये कहां कहां पर उगते हैं, कितने तापमान की जरूरत होती है, कौन सी मिट्टी में ये उगते हैं, भारत के कौन से राज्य हैं जहां पर आप लोग देखते हैं कि ये जो हमारी फसलें होती हैं वो उगाई जाती हैं, उनको बहुत अच्छे तरीके से हमने आपके सामने डिस्कस किया है। भारत की महत्वपूर्ण फसलों के बारे में हम लोग आप सभी के साथ डिस्कशन कर रहे हैं। एक और हमारी महत्वपूर्ण फसल है दोस्त, इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग मुख्य तौर पर पुकारते हैं मक्का, मक्के दी रोटी। जी हाँ, ये वही मक्का है, है ना। भुट्टा भी इसे कहा जाता है, कुछ इस तरीके से होता है दोस्तों, इंग्लिश में इसे कॉर्न कहा जाता है। और मक्के का इस्तेमाल क्या किया जाता है, इसको खाने के तौर पर भी, यानी कि हम इसे खाते भी हैं और इसका प्रयोग जानवर को खिलाने के लिए भी किया जाता है। इसको जानवर को खाना देने के तौर पर भी प्रयोग में लाया जाता है, चारे के तौर पर भी इसका प्रयोग किया जाता है। अगर आपको खेती करनी है मक्के की तो इसके लिए आपको जलोढ़ मिट्टी की जरूरत होती है, जो पुराने जलोढ़ मिट्टी होती है, जो गहराई में दबी होती है, उस प्रकार की हमें जलोढ़ मिट्टी की जरूरत होती है। तो जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है वो मक्के की खेती के लिए बहुत बढ़िया होती है। कितने तापमान की जरूरत है? 21 से 27 डिग्री के आसपास का तापमान चाहिए। भारत के ऐसे इलाके जहां पर पुरानी जलोढ़ मिट्टी मिलती है, जहां का तापमान 21 से 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, वहां पर हम लोग मक्के की खेती पूरे तौर पर आप देखते हैं कि करते हैं। कौन कौन से ऐसे इलाके हैं जहां पर पुरानी जलोढ़ मिट्टी मिलती है और तापमान 21 से 27 डिग्री के आसपास दिखता है? तो जो हमारा कर्नाटक, उत्तर प्रदेश और बिहार का इलाका हुआ है ना दोस्तों। आप क्या देखते हैं कि हमारा जो कर्नाटक, उसी के पास उत्तर प्रदेश, बिहार के जो हमारे इलाके हुए, मध्य प्रदेश का जो हमारा क्षेत्र हुआ, यहां पर मक्के की खेती की जाती है, क्योंकि यहां पर पुरानी जलोढ़ मिट्टी दिख रही है और तापमान 21 से 27 डिग्री के आसपास आप देखते हैं कि यहां पर प्रस्तुत किया जा रहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। भारत की कुछ और महत्वपूर्ण हमारी फसलें हैं, इनके बारे में भी हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। इसे क्या कहा जा रहा है दोस्तों? इसे महत्वपूर्ण तौर पर हम लोग दालें कह रहे हैं, इंग्लिश में इसे पल्सेस कहा जाता है। यही है दालें। दालें तो सभी खाते होंगे, दालों के बारे में तो आप सभी को सारी जानकारी होगी ही। दालों को बहुत ही महत्वपूर्ण तौर पर चाव से खाया जाता है। तो भारत जो है दोस्तों, हमारा जो प्यारा भारत देश है, अगर आप लोग देखें तो दाल के उत्पादन में हम लोग सबसे बड़े हैं, है ना। दुनिया में सबसे ज्यादा जो दालें हैं हमारे प्यारे भारत में उगती हैं। उगाते भी हम ही हैं और उसी के साथ सबसे ज्यादा प्रयोग भी हम ही करते हैं, सबसे ज्यादा खाने वाले लोग भी हम ही हैं दालें पूरी दुनिया में। पैदा भी हमारे यहाँ सबसे ज्यादा हो रही है और उसी के साथ साथ खाते भी हम लोग ही हैं दालों को सबसे ज्यादा। तो भारत दुनिया का एक ऐसा देश है जहां पर दालें सबसे ज्यादा मात्रा में उगती हैं और उसी के साथ साथ जो हम लोग इन्हीं दालों को सबसे ज्यादा प्रयोग में लाते हैं, है ना। और दालें जो होती हैं आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर ये अलग अलग फसलों के बीच में उगाई जाती हैं। जैसे मान लीजिए कि किसी खेत के अंदर क्या किया गया, किसी खेत के अंदर गेहूं को उगाया गया, है ना। अब क्या किया जाता है, इसमें अगली साल अगली बार दोबारा गेहूं को नहीं उगाएंगे, इसमें दाल को उगाया जाता है, फिर दोबारा गेहूं को उगाया जाता है। तो जो हमारी दालें होती हैं, ये जो मुख्य फसलें होती हैं, जो बड़ी फसलें होती हैं, जैसे चावल, मक्का, आप देखते हैं कि गेहूं, इनके बीच में उगाया जाता है। इससे खेतों की जो शक्ति होती है वो बनी रहती है, जमीन की जो पावर होती है, उर्वरक शक्ति होती है, वो बनी रहती है। जो दालें हैं वो अलग अलग फसलों के बीच में आप देखते हैं कि उगाई जाती है और है ना, एक फसल चक्र पूरा हो जाने के बाद आप देखते हैं कि दूसरे फसल चक्र जब शुरू हो रहा होता है, जब नई फसल आ रही होती है, तो उसके बीच में दालों को क्या किया जाता है, उगाया जाता है। ठीक है, अलग अलग प्रकार की दालें हैं। कमेंट करके बताइए दोस्तों कि आपके फेवरेट दाल कौन सी है। भैया जी हमें तो पसंद है वो जो काली वाली दाल होती है, है ना, माँ की दाल भी जिसे कहा जाता है, उसमें जब चोखा लगता है धनिया का, पुदीने का, आहा हा हा, मजा आ जाता है। आप कमेंट करके बताइए दोस्तों कि आपकी सबसे फेवरेट दाल कौन सी है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे।
चलो, और भारत के संदर्भ में अगर हम लोग देख लें कि ऐसे इलाके कौन से हैं जहां पर हमें दाल पैदा होती हुई दिख जाती है, तो भारत में जो हमारा यूपी है, हमारा उत्तर प्रदेश हुआ, हमारा मध्य प्रदेश हुआ, उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि जो राजस्थान के हमारे इलाके हैं, कर्नाटक का जो हमारा क्षेत्र है, वहां पर हम लोग दालों की उपस्थिति देखते हैं। भारत में ये जो राज्य हैं वहां पर दाल सबसे ज्यादा मात्रा में उगाई जा रही है। ठीक, दालों के बारे में डिस्कशन कर लिया दोस्तों। अब आप सभी को लेके चलते हैं, एक और महत्वपूर्ण फसल है गन्ना जिसे कहा जाता है। और अभी अभी हम लोगों ने जब गन्ने के बारे में फसलों के अलग अलग मौसम में उगाने की बात कर रहे थे, तब मैंने आपको गन्ने के बारे में बताया था कि आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि गन्ना कौन सी फसल है, खरीफ है, खरीफ की फसल है, रबी की फसल है या फिर जायद की फसल है। देखते हैं कि कौन बच्चा आंसर देगा, कमेंट करके बताइए दोस्तों, ठीक है। चलिए, तो भारत में एक और प्रकार की हमारी ये फसल होती है जिसे हम लोग कह रहे हैं गन्ना। कुछ इस प्रकार से हमारा ये दिखता है, इंग्लिश में इसे शुगर केन कहा जाता है। भाई गन्ने की फसल उन्हीं इलाकों में हो सकती है जहां पर गर्मी ज्यादा पड़ती है, है ना, वो क्षेत्र जहां पर गर्मी ज्यादा पड़ती है। सर कितनी गर्मी पड़ती है? भाई जहां का तापमान 21 डिग्री से 27 डिग्री के आसपास हो, तो भारत में ऐसे इलाके जहां पर 21 से 27 डिग्री सेल्सियस का तापमान होता है, ज्यादा गर्मी पड़ती है, वहां पर हम गन्ना उगाते हुए देखते हैं। जहां गर्मी तो ज्यादा पड़े ही, उसी के साथ लगभग 75 से 100 सेंटीमीटर की बारिश भी हो, ऐसा इलाका जहां गर्मी भी हो और जहां पर एक साल में 75 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर के आसपास की बारिश हो जाती है, वहां पर हम लोग गन्ने की पैदा होते हुए देखते हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा जो गन्ना है वो ब्राजील में उगता है, पेपर में सवाल बनता है, है ना। तो ब्राजील दुनिया में, ब्राजील जो है दक्षिणी अमेरिका का देश, वहां पर सबसे ज्यादा गन्ने को उगाया जाता है। और गन्ना अगर हम लोग देखें भारत में दूसरे नंबर पर आता है, तो भारत गन्ने के उत्पादन में दूसरे नंबर पर है पूरी दुनिया में, पहले नंबर पर हमें ब्राजील दिखता है। कौन कौन से इलाके हैं? देखो दोस्तों, जब भी गन्ने की बात की जाए तो आंख बंद करके याद कर लीजिएगा कि सबसे ज्यादा गन्ना यूपी में उगता है, मध्य प्रदेश, हमारे उत्तर प्रदेश के अंदर उगता है। तो दुनिया, भारत में सबसे ज्यादा गन्ना हमारे यूपी में है, उसके बाद महाराष्ट्र राज्य में भी है गन्ने की उपस्थिति, कर्नाटक जो हमारा क्षेत्र है वहां पर भी, तमिलनाडु राज्य के अंदर भी, और पंजाब हरियाणा के अंदर भी आप लोग देखते हैं, है ना, आंध्र प्रदेश में भी, पंजाब में और हरियाणा में भी हम लोग गन्ने की पैदाइश होते हुए देखते हैं, पैदाइश होते हुए देखते हैं, ठीक है। तो अब तक भारत की जो महत्वपूर्ण फसलें हैं उनके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं और गन्ने के बारे में हमने डिस्कशन किया, कितने तापमान पर उगती है, कितनी बारिश की जरूरत होती है, भारत का स्थान कहां पर है, और इसी के साथ भारत में वो कौन कौन से अग्रिम राज्य हैं जो गन्ने का उत्पादन करते हैं। आगे बढ़ते हैं मित्रों, अब एक शब्द यहां पर आपके सामने पेश किया जा रहा है, इसको हम लोग कह रहे हैं तिलहन। ध्यान से सुनिएगा, पेपर में सवाल बनता है, पूछा जाता है कि तिलहन से क्या तात्पर्य है, तिलहन का क्या अर्थ है, यह आपको बताना होता है। भाई ऐसी फसलें, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, ऐसी फसलें जिनसे तेल निकलता है, है ना, ऐसी फसलें जिनसे तेल निकलता है, है ना, ध्यान से सुनिएगा, तिलहन की बात की जा रही है। आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर ऐसी फसलें जिनसे तेल निकलता है और आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर इनको खाने के प्रयोग में भी लाया जाता है, इनसे तेल भी निकलता है और इनको हम लोग खाते भी हैं। ऐसी फसल जिससे तेल भी निकल जाए और इसके तेल में खाना बनता है और इसको खाया भी जाता है, उसको हम लोग तिलहन कहते हैं। जैसे मूंगफली खाई भी जाती है, मूंगफली का तेल भी होता है। नारियल खाया भी जाता है, नारियल का तेल भी होता है। सरसों खाई भी जाती है, सरसों का तेल भी होता है। ऐसे ही आप देखते हैं कि हमारी और भी फसलें हैं, तो उन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, तिलहन वाली फसल कहते हैं, जो खाई भी जाती है और जिससे तेल निकालकर खाना बनाया जाता है। ठीक है भैया, कितनी अच्छी बात है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, तिलहन कहते हैं। तो भारत दुनिया का ऐसा देश है जहां पर सबसे ज्यादा हमें तिलहन की फसलें दिखती हैं। इनको खाने के प्रयोग में भी लाया जाता है और इनसे निकलने वाले तेल से खाने को बनाया भी जाता है। मूंगफली हुई, सरसों हुई, नारियल हुआ, उसी के साथ आप देखते हैं कि बिलोना हुआ, अरंडी हुआ, ये जो हमारे मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि फसलें हैं, सूरजमुखी हुआ, इनमें आ, खाना बनाया भी जाता है इनके तेल से और इनको खाने के तौर पर भी प्रयोग में लाया जाता है। ठीक है, तो तिलहन के बारे में हमने समझा। अब तिलहन में सबसे महत्वपूर्ण जो हमारा तिलहन है वो है मूंगफली। पेपर में मूंगफली के बारे में सीधा सवाल बनता है। तो मूंगफली एक तिलहन की फसल है। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है कि मूंगफली खाई भी जाती है और इसके तेल में खाना वगैरह भी बनता है, है ना। चलिए, पीनट्स ऑयल इसे कहा जाता है। अब यहां पर अगर हम लोग देखें कि भारत में, है ना, भारत में जितने भी हमारे तिलहन पैदा होते हैं, हमारे पास अलग अलग तिलहन थे, हमने पीछे देखे, हमारे ये सभी तिलहन है। सभी तिलहनों में जो हमारी मूंगफली है ये सबसे ज्यादा पैदा होती है, लगभग 50% के आसपास पैदा होती है। तो सभी तिलहनों में सबसे ज्यादा जो पैदा होने वाली हमारी तिलहन है वो मूंगफली है। और मूंगफली सबसे ज्यादा हमें कहां पैदा होती हुई दिखती है, आप लोगों को याद रखना है दोस्तों, आंध्र प्रदेश, है ना। एपी के अंदर आप लोग देखते हैं कि मूंगफली सबसे ज्यादा आंध्र प्रदेश के अंदर ही पैदा होती है, क्योंकि वहां पर आपको गर्म तापमान दिखता है। इसी के साथ तमिलनाडु हुआ, कर्नाटक हुआ, महाराष्ट्र का जो हमारा क्षेत्र हुआ, यहां पर भी मूंगफली की उपस्थिति दिखती है। तो मूंगफली एक हमारी तिलहन वाली फसल है, ये आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा उगती है। जितनी भी फसलें भारत में तिलहन वाली हैं उसमें अकेले मूंगफली 50% हमें पैदा होती हुई दिख जाती है। क्या आप मूंगफली खाने का शौक रखते हैं दोस्तों? है ना, सबको पसंद होती है दोस्त, गर्मी देती है बॉडी को, सर्दी में खाई जाती है। चलिए, अब हमारी कुछ और तिलहन की भी फसलें हैं दोस्तों, इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, जैसे हमारा अलसी हुआ, है ना दोस्तों, आप लोग क्या देख रहे हैं कि ये आपका अलसी हुआ, उसी के साथ आप देख रहे हैं कि ये हमारा, आप देख पा रहे हैं कि बिनोला हुआ, ठीक है। तो अलसी और सरसों, ये आप जो फसलें हैं ये तिलहन की फसलें होती हैं। ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छे तरीके से इसको हम लोगों को समझना है, ठीक। तिलहन की दो फसलें हैं, एक को कहा जा रहा है अलसी और दूसरे को कहा जा रहा है सरसों। ये जो अलसी और सरसों है ये रबी की फसल है। रबी की फसल मतलब ये सर्दी में बोई जाती है, इनको सर्दी में बोते हैं, है ना। कौन से भाग में? जो हमारा उत्तर भारत है। उत्तर भारत का मतलब क्या हुआ कि जो हमारा ये यूपी, बिहार, महाराष्ट्र का क्षेत्र है, जब यहां पर बोया जाता है किसको दोस्तों, सरसों को सरसों को और अलसी को तो सर्दी के मौसम में बोते हैं। वहीं हम देखते हैं कि जब ये दक्षिण भारत में जाती है, दक्षिण भारत के अंदर आप देखते हैं कि इसको क्या किया जाता है, इसको गर्मी के मौसम में हम लोग बोते हैं। कब बोते हैं दोस्तों इसको? गर्मी के मौसम में इसको बोया जाता है, ठीक है, खरीफ के मौसम में इसको मुख्य तौर पर बोया जाता है। तो अलसी और सरसों के बारे में हमने पढ़ा और इनको आप देखते हैं कि भारत के अलग अलग इलाकों में अलग अलग ऋतुओं में बोया जाता है। नॉर्थ इंडिया में इसको क्या किया जाता है, आ, सर्दी के मौसम में बोते हैं, और जब हमारा दक्षिण भारत है वहां पर इसको गर्मी के मौसम में बोया जाता है। इनसे तेल भी निकलता है और आप देखते हैं कि इनको खाने के तौर पर भी प्रयोग में लाया जाता है, ठीक। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये आप हमारी अलग अलग प्रकार की अलसी है, सरसों आपको यहाँ पर दिख रही है। सरसों है, सरसों का पौधा और उसका तेल आपको दिख रहा है, ठीक। ये हमारी आपको अलसी दिख रही है और ये हमारा बिनोला। आगे बढ़ते हैं तो तिलहन फसलों के बारे में डिस्कशन किया है बहुत अच्छे तरीके से हमने। तिलहन की जो हमारी फसलें हैं उनको आप सभी के समक्ष रखा है। आगे बढ़े, चलिए आप सभी के साथ आगे बढ़ते हुए भारत में एक और प्रकार की फसल होती है दोस्तों, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग चाय के नाम से पुकारते हैं। क्या आपको चाय पीना पसंद है? बताइए दोस्तों, भाई हमें तो चाय पीना बहुत पसंद है, क्या आपको चाय पीना पसंद है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब भारत में एक और प्रकार की हमारी फसल है जिसको हम लोग चाय कह रहे हैं। ये कौन कौन से इलाके में बोई जाती है इसको हम लोग देखते हैं। भैया अगर आपको चाय का उत्पादन करना है तो इसको उगाने के लिए क्या किया जाता है, गर्म जलवायु की जरूरत होती है। ऐसा इलाका जो गर्म है, वो गर्म तो हो और उसी के साथ वहां पर पहाड़ी क्षेत्र हो, ऐसा क्षेत्र जहां पर ढलान हो, ऐसा इलाका जहां पर ढलान हो और वहां की हवा गर्म हो, जलवायु गर्म हो और गर्मी हो, जलवायु गर्म हो, ढलान हो उस इलाके के अंदर और वहां पर पानी की भी उपस्थिति होनी चाहिए। तो ऐसा इलाका जहां जल हो, पानी अच्छी उपस्थित उपस्थित मात्रा में हो, जहां की जलवायु गर्म हो और जहां की मिट्टी गहरी हो, ढलान हो, वहां पर हम लोग चाय का उत्पादन करते हैं। और चाय का उत्पादन करना बहुत ही मुश्किल काम है, इसके लिए कुशल कारीगरों की जरूरत होती है, ऐसे लोगों की जरूरत होती है जो चाय की खेती अच्छे तरीके से कर सकें। अब सवाल उठता है कि भारत में ऐसे कौन से इलाके हैं जहां पर आ, पानी भी हो, जहां पर ढलान भी मौजूद हो, गहरी मिट्टी हो, मजबूत मिट्टी हो और उसी के साथ आप देखते हैं कि पानी भी अच्छी मात्रा में हो, तो वो कौन से इलाके हैं? गर्म भी है, पानी भी है और मिट्टी भी मजबूत है, ढलान भी है वहां पर। तो भारत में जो हमारा असम राज्य है, पश्चिम बंगाल है, तमिलनाडु है, है ना दोस्तों। आप देखें कि जो हमारा असम क्षेत्र है, वेस्ट बंगाल है, पश्चिम बंगाल है, उसी के साथ आप देखते हैं कि ये जो हमारे क्षेत्र हैं यहाँ पर चाय का उत्पादन बड़ी मात्रा में होता है। उसी के साथ तमिलनाडु में भी और केरल राज्य के अंदर भी क्या किया जाता है, हम लोग चाय का उत्पादन करते हैं। दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल के अंदर, वेस्ट बंगाल के अंदर अगर आप लोग देखें दोस्तों, दार्जिलिंग की जो पहाड़ियां हैं, भैया क्या जबरदस्त वहां की चाय होती है। एक बार आप पीजिए तो दीवाने हो जाएंगे आप। तो दार्जिलिंग की जो चाय है वो दुनिया की सबसे मशहूर चाय है और लोग इस चाय के बहुत ज्यादा दीवाने हैं। भारत जो है वो पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा क्या करता है दोस्तों, चाय का उत्पादन करता है। दुनिया में सबसे ज्यादा चाय हमारे प्यारे भारत में उग रही है।
ऐसे इलाके भारत के जो गर्म है, जहां पर ढलान है, मिट्टी गहरी है, पानी की अच्छी उपस्थिति है, जैसे हमारा असम हुआ, पश्चिम बंगाल हुआ, तमिलनाडु हुए, ऐसे ये इलाके हैं जहां पर चाय का उत्पादन होता है। और दार्जिलिंग जो आपको दिख रहा है वेस्ट बंगाल के अंदर, यहां की जो चाय है दोस्तों वो तो दीवाना कर देती है, मदमस्त कर देती है। आगे बढ़ते हैं। भारत के अंदर यहां पर हम लोग अगर आपके साथ डिस्कशन करें तो एक और प्रकार की है, है ना। कुछ लोगों को चाय पसंद होती है और कुछ लोगों को कॉफी पसंद होती है। हमें तो चाय पसंद है, आपको क्या पसंद है? क्या आप लोगों को कॉफी पसंद है? बताइए दोस्तों, क्या आप लोगों को कॉफी पसंद है? कॉफी जो होती है जब वो पैदा होती है तो कुछ इस प्रकार से, जब उसको उगाया जाता है तो कुछ इस प्रकार से आप देखते हैं कि वो दिखती है, और इसी से हमें कॉफी के ये बीज प्राप्त होते हैं, इनको पीसकर कॉफी बनाई जाती है, ठीक है। तो ये जो है कॉफी जो है दोस्तों, ये भी आप लोग क्या देखते हैं कि बागानों में, है ना, बाग के अंदर पैदा की जाती है। चाय को भी हम लोग बागों में उगाते हैं, बागानों में उगाते हैं, और कॉफी को भी बागानों के अंदर ही, बागों के अंदर ही पैदा किया जाता है। अगर हम लोग देखें कि भारत में सबसे पहली जो कॉफी आई थी वो मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि अफ्रीका का यमन इलाका है, यमन नामक एक देश था, वहां से आप देखते हैं कि यमन नामक जो देश था वहां से बहुत से व्यापारी आए और वो अपने इलाके की कॉफी को भारत में ले आए और फिर भारत में कॉफी उगनी शुरू हो गई, है ना। तो हमारा जो आप देखें कर्नाटक इलाका है, कर्नाटक क्षेत्र आपने सुना होगा, कर्नाटक राज्य में यमन से बहुत से व्यापारी आए और इन्हीं व्यापारियों ने कर्नाटक के अंदर बाबा बदून कर कर पहाड़ियां थी, उन उन पहाड़ियों को बाबा बदून की पहाड़ी कहा जाता है, उन्हीं पहाड़ी में कॉफी को उगा दिया और फिर वहीं से फिर कॉफी ज्यादा मात्रा में भारत में उगने लगी। तो कॉफी बागानों में उगाई जाती है। कॉफी भारत के अंदर यमन से पहुंची, है ना, जो अफ्रीका का एक देश आपको दिखता है, और फिर वहां के जो लोग थे उन्होंने बाबा बदून की पहाड़ियों में उन्हें उगा दिया। और अब जो भारतीय कॉफी है उसकी भी डिमांड बहुत ज्यादा है। दुनिया के अंदर जो भारतीय कॉफी है ये बड़ी मात्रा में आप देखते हैं कि इसको लोग पसंद करते हैं। भारत में कौन कौन से इलाकों के अंदर हम देखें तो जैसा मैंने आपको बताया कि जो यमन के व्यापारी लोग थे वो भारत पहुंचे और मुख्य तौर पर कहां पर पहुंचे दोस्तों, ये जो हमारा कर्नाटका है यहां पर पहुंचे। तो भारत में कर्नाटक जो इलाका है वहां की जो बाबा बदून की पहाड़ियां हैं वहां पर कॉफी हमें दिखती है, उगाई जाती है। और उसी के साथ साथ हम लोग देखें कि जो तमिलनाडु हमारा राज्य हुआ, केरल हमारा जो राज्य हुआ, यहाँ पर भी कॉफी का उत्पादन किया जाता है। और जब कॉफी पैदा होती है पहाड़ों में तो कुछ इस तरीके से होती है, जब इसको अलग किया जाता है तो इसके बीज होते हैं, फिर इसको पीस कर ही कॉफी प्रस्तुत की जाती है, ठीक है। तो भैया चाय के बारे में पढ़ लिया, कॉफी के बारे में पढ़ लिया, अलग अलग प्रकार की फसलों के बारे में पढ़ लिया, और बहुत अच्छे तरीके से हम लोग की पॉइंट्स के अंदर इस पूरे के पूरे पार्ट को आप सभी के सामने रख रहे हैं। अब यहां पर हम लोग देखें कि दोस्तों बच्चों हमारे पास कुछ ऐसी फसलें भी होती हैं जिनको हम लोग क्या कहते हैं, जिनको हम लोग बागवानी फसल कहते हैं। क्या कहा जाता है इनको? इनको हम लोग बागवानी फसल के नाम से पुकारते हैं। भैया ये बागवानी फसल क्या है? ऐसी फसलें, गेहूं खेत में उगाया जाता है, चावल खेत में उगाए जाते हैं, है ना, गन्ना खेत में उगाया जाता है। कुछ ऐसी फसल होती है जो बागों में उगाई जाती है, है ना। खेत बड़े आकार के होते हैं, बाग छोटे आकार के होते हैं।
तो कुछ ऐसी हमारी फसलें होती हैं जिनको हम बागों में उगाते हैं, इनको हम लोग बागवानी फसल कहते हैं। और मुख्य तौर पर अगर हम लोग देखें कि जो हमारे फल और सब्जियां होती हैं उनको हम लोग बागों में उगाते हैं। आपने सुना होगा आम का बाग, केले का बाग, है ना, आपने आम का खेत नहीं सुना होगा। तो मुख्य तौर पर वो हमारी फसलें जो बागों में उगाई जाती हैं उनको बागबानी फसल कहते हैं। फल और सब्जियां बागों में उगाई जाती हैं। भारत जो है आपको दिखता है कि मुख्य तौर पर बागबानी फसलों में दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। दूसरे नंबर पर हम आते हैं बागों की फसलों को उगाने में, फलों और सब्जियों को उगाने में। तो भारत के अलग अलग इलाकों में हमें अलग अलग प्रकार की फसलें दिखती हैं। जैसे महाराष्ट्र के अंदर अगर आप लोग देखें तो वहां का जो आम है, महाराष्ट्र के रत्नागिरी का, केरल के जो केले हैं वो बहुत मशहूर हैं, कश्मीर के सेब बहुत मशहूर हैं, है ना। तो भारत की जो जलवायु है वहां पर आपको ठंडी गर्मी दोनों चीजें दिखती हैं, इसीलिए भारत के कुछ इलाकों में अलग फसल फल हमें दिखते हैं और कुछ इलाकों के अंदर हमें अलग फल दिखते हैं। तो बागबानी फल वो फल जो बागों में उगते हैं, फल और सब्जियां वो हमारी फसलें जो बागों में उगती हैं उन्हें बागबानी फसल कहते हैं। फल और सब्जियां मुख्य तौर पर बागों में उगती हैं। भारत में अलग अलग इलाकों में अलग अलग फल हमें दिख रहे हैं। कौन कौन से? महाराष्ट्र में हमें आम दिख रहा है दोस्तों, उसी के साथ हमें केरल के केले मशहूर हैं और जम्मू कश्मीर के आप सभी को पता है कि सेब बहुत ज्यादा मशहूर हैं। ऐसे ही आप देखते हैं कि जो हमारा उत्तर प्रदेश और बिहार है, है ना, हमारा जो यूपी और बिहार का क्षेत्र है, यहाँ की लीची बहुत मशहूर है। ठीक, आंध्र प्रदेश महाराष्ट्र के अंदर आप लोग देखते हैं कि यहाँ के अंगूर बहुत ज्यादा मशहूर हैं और भारत की जो अखरोट है और नाशपाती है वो दुनिया में बहुत ज्यादा मशहूर तौर पर खाई जाती है। और हिमाचल और कश्मीर के जो सेब हैं, जो ठंडे इलाके हैं वहां पर सेब हमें दिख रहा है। मध्य इलाकों के अंदर हमें लीची दिख रही है। दक्षिण के क्षेत्रों के अंदर हमें क्या दिख रहा है दोस्तों, हमें अंगूर वगैरह दिख रहे हैं और आम दिख रहे हैं। तो भारत के अंदर अलग अलग मौसम है, अलग अलग मौसमों में अलग अलग प्रकार के हमें फल दिखते हैं या फिर बागवानी फसलें हमें दिखती हैं। अब फलों के बारे में पढ़ लिया, सब्जियों के बारे में देख लेते हैं दोस्तों। आहा, सब्जियां कितनी अच्छी दिख रही हैं, फ्रेश फ्रेश। आप देखते हैं कि भारत जो है वो सब्जियों के मामले में भी एक बड़ा उत्पादक देश है। पूरी दुनिया में जितनी भी फस, पूरी दुनिया में जितनी भी सब्जियां उगती हैं, पूरी दुनिया में आप देखें कि जितनी भी सब्जियां हैं उसका लगभग तेरह प्रतिशत हमारे प्यारे भारत में उगता है, है ना, बागों में उगाई जाती है, है ना दोस्तों। तो आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर पूरी दुनिया में जितनी भी आप देखते हैं कि जो सब्जियां उगती हैं उसकी लगभग तेरह प्रतिशत सब्जियां भारत में उगती हैं। और भारत में आपको मटर, गोभी, प्याज, बंद गोभी, टमाटर, बैगन, अलग अलग प्रकार की जो हमारी सब्जियां हैं वो आपको पैदा होती हुई दिखती हैं। आपकी फेवरेट सब्जी कौन सी है कमेंट करके बताइए, ठीक है। जल्दी से बताइए दोस्तों कि आपकी सबसे पसंदीदा, सबसे चहीती सब्जी कौन सी है, फिर हम लोग उसके बारे में आगे डिस्कशन करेंगे, ठीक। अब तक के जितनी भी हमने फसलों को देखा उनको हम लोग खा सकते हैं, खाने वाली फसलें थी, है ना, और भारत में ही बड़े स्तर पर पैदा की जाती हैं। अब भारत के अंदर हम लोग देखेंगे यहाँ पर ऐसी हमारी फसलें जो उगती हमारे भारत में है, लेकिन ये अखाद्य फसल है, खाया नहीं जाता इनको, इनको हम लोग अखाद्य फसलें कहते हैं। तो एक एक कर कर जो हमारी अखाद्य फसल है इनके बारे में हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं रबड़, ठीक है सर, रबड़ कहा जाता है।
पेड़ होता है रबड़ का और उसी के अंदर से हम लोग देखते हैं कि हमें रबड़ की प्राप्ति होती है। कुछ इस प्रकार से इसका तरल पदार्थ निकलता है, इसको जमा कर लेते हैं और इसी से फिर आप देखते हैं कि जो आपका इरेजर होता है उसको बनाया जाता है, अलग अलग जगहों पर इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो रबड़ जो है वो मुख्य तौर पर उन इलाकों में पैदा किया जाता है जहां पर आप लोग देखते हैं कि जो दुनिया के एकदम मध्य क्षेत्र में आते हैं, दुनिया के एकदम बीचों बीच वाले इलाके हैं, वहां पर रबड़ की खेती आप मुख्य तौर पर होते हुए देखते हैं। तो जो ना जो ना तो बहुत ज्यादा गर्म हो और ना ही बहुत ज्यादा ठंडे हो, उन इलाकों में आप देखते हैं कि रबड़ की खेती होती है, है ना। जो मध्यम तापमान वाले इलाके होते हैं, है ना, जहां की जलवायु आपको दिखता है कि संतुलित होती है, ना तो बहुत गर्म ना तो बहुत ज्यादा ठंडी, वहां पर रबड़ का उत्पादन होता है। अगर आपको रबड़ का उत्पादन करना है तो उसके लिए सामान्य संतुलित तापमान तो चाहिए ही, उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि लगभग 200 सेंटीमीटर के आसपास की बारिश होनी चाहिए। कितना तापमान? 25 डिग्री के आसपास का तापमान हो और उसी के साथ साथ 200 सेंटीमीटर की बारिश, ज्यादा बारिश की जरूरत होती है। ऐसे इलाके जहां संतुलित तापमान है, 25 डिग्री के आसपास तापमान पहुंच जाए और उसी के साथ 200 सेंटीमीटर की बारिश हो जाए, वहां पर हम लोग देखते हैं कि रबड़ का उत्पादन किया जाता है। कौन कौन से क्षेत्र हैं? तो भारत में हम लोग देखें कि 200 सेंटीमीटर बहुत ज्यादा बारिश की बात है दोस्तों, ज्यादा बारिश की जरूरत होती है। तो जो समुद्र के पास इलाके हैं वहां पर रबड़ का उत्पादन होता है। जैसे सबसे ज्यादा केरल में होता है, फिर तमिलनाडु में, समुद्र के पास है, केरल हुआ, तमिलनाडु हुआ, इन राज्यों के अंदर, और अंडमान निकोबार जो हमारे आइलैंड्स हैं वहां पर आप लोग क्या देखते हैं कि इस प्रकार के जो हमारे आप देखते हैं कि जो फसलें होती हैं उनको मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि प्रयोग में लाया जाता है। तो रबड़ एक अखाद्य फसल है और इसको हम लोग देखते हैं कि इस प्रकार से उगाते हैं जहां पर अधिक बारिश की जरूरत आपको होती हुई दिख जाती है। जहां पर ज्यादा बारिश होती है 200 सेंटीमीटर के आसपास, वहां पर हम लोग इस प्रकार की फसल को उगाते हैं। आगे बढ़ते हैं और यहां पर आप सभी के साथ डिस्कशन कर लेते हैं किस चीज का, रेशम के बारे में। किस चीज के बारे में? रेशम जो है दोस्तों ये भी एक प्रकार की फसल है। रेशम हमें रेशम के कीड़े से प्राप्त होता है। आप देख पा रहे हैं दोस्तों ये रेशम का कीड़ा है। इस रेशम के कीड़े से आप देखते हैं कि तंतु यानी कि क्या निकलते हैं, धागे निकलते हैं, और इन्हीं धागों से क्या करते हैं हम लोग रेशम का कपड़ा बना लेते हैं। ठीक है, जी हाँ, रेशम का पेड़ होता है, उसके ऊपर ये रेशम का कीड़ा होता है। इसी रेशम के कीड़े से आप देखते हैं कि ये अलग अलग प्रकार के आप देख रहे हैं दोस्तों कि धागे निकल रहे हैं, इन्हीं धागों को तंतुओं को जोड़कर रेशम का कपड़ा बनता है। ठीक है, और जब हम लोग क्या करते हैं, ये जो रेशम का कपड़ा हो, रेशम का जो कीड़ा होता है, ये कौन से पेड़ पर अधिकतर दिखता है, ये भी पूछा जाता है। तो जो रेशम का कीड़ा होता है ये ये मुख्य तौर पर हमें कहाँ दिखता है दोस्तों, मलवारी पेड़ पर दिखता है, है ना। मलवारी पेड़ की जो हरी पत्तियां होती हैं वहां पर रेशम का कीड़ा दिखता है। इससे धागों की प्राप्ति होती है और इसी धागे से हम लोग क्या कहते हैं, कपड़े को बनाते हैं। ठीक, तो रेशम के अंदर भी इसकी भी खेती की जाती है और इसके जरिए हम लोग कपड़े को प्राप्त करते हैं। बड़ी मात्रा में भारत में आप लोग इसे होते हुए देखते हैं।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, भारत के अंदर कपास को भी उगाया जाता है। कपास क्या है? रुई, है ना, जो रुई जिसे हम लोग कॉटन कहते हैं, इसको भी हम लोग देखते हैं कि उगाया जाता है। कुछ इस तरीके से आप देखते हैं कि लटकी होती है दोस्तों ये रुई, या फिर आप देख रहे हैं कि कपास को उगाया जा रहा है। और भारत के अंदर ये जो हमारी रुई है या फिर जो कपास है, इसके लिए किस चीज की जरूरत होती है? काली मिट्टी की जरूरत होती है। और आप सभी को पता है कि काली मिट्टी भारत में कहां पर है दोस्तों? काली मिट्टी भारत में महाराष्ट्र और गुजरात के अंदर है, है ना, आपको पता है। तो मुख्य तौर पर अगर हम लोग देखें कि भारत के वो इलाके जहां पर काली मिट्टी है और जहां पर हम लोग देखते हैं कि जो तापमान है वो संतुलित रहता है, ना तो ठंडा ना तो गर्म, और जहां पर बारिश हल्की हो जाती है वहां पर हमें क्या दिखता है? कपास का उत्पादन हम लोग अच्छी मात्रा में करते हैं, रुई का उत्पादन किया जाता है। दुनिया में जो हमारा प्यारा भारत है वो रुई के उत्पादन में तीसरे नंबर पर आता है, थर्ड नंबर पर हम लोग रुई के उत्पादन के अंदर आपको आते हुए दिखते हैं। तो रुई जो है भारत में आपको तीसरे नंबर पर पैदा होती हुई दिखती है। कौन कौन से राज्य हैं दोस्तों? मैंने आपको बताया कि जो मुख्य तौर पर आपको कैसे क्षेत्र दिखते हैं जहां पर आप लोग क्या देख पा रहे हैं, जहां पर कपास, तात्पर्य क्या है, कपास का मतलब हुआ जहां पर काली मिट्टी दिखती है। और भारत में काली मिट्टी हमें कहां कहां पर दिख रही है? महाराष्ट्र हुआ, उसी के साथ हमारा गुजरात हुआ, है ना, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक हुआ, आंध्र प्रदेश हुआ, इन इलाकों के अंदर हम लोग कपास को उगते हुए देखते हैं। कपास की जो पूरी की पूरी फसल होती है इसे पकने में छह से आठ महीने, छह से आठ महीने का आप लोग देखते हैं कि समय लगता है। तो एक लंबी प्रक्रिया होती है और इसके ऊपर भी आप देखते हैं कि पाला पड़ता है, यानी कि ओस पड़ती है, तो इसको भी बचाना बहुत जरूरी होता है, जल्दी खराब हो जाती है, तो अच्छे तरीके से रख रखाव करने की जरूरत होती है। तो भारत में पैदा की जाने वाली ये एक और प्रकार की हमारी फसल है जो एक अखाद्य फसल है, जिसको पैदा तो किया जाता है लेकिन इसको खाया नहीं जाता। क्लियर हुआ? अब भारत में एक और प्रकार की फसल है दोस्तों, एक और अखाद्य फसल के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिसे हम लोग क्या कह रहे हैं, जिसे हम लोग कह रहे हैं जूट। इसको एक और नाम से पुकारा जाता है, इसको जूट भी कहा जाता है और इसको पटसन भी कहा जाता है, ठीक है, एक ही चीज के दो नाम। और इसको एक और नाम से पुकारा जाता है, क्या कहा जाता है इसको? सुनहरा रेशा भी कहा जाता है। तो पेपर में पूछा जाता है सुनहरा रेशा क्या है? जूट को या फिर पटसन को ही हम लोग क्या कहते हैं, सुनहरा रेशा कहते हैं। कुछ इस प्रकार के इसके पौधे होते हैं, इस प्रकार के पौधों से हम लोग क्या कहते हैं, ये सुनहरे सुनहरे गोल्डन कलर के आप देखते हैं कि धागों को प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो इसी को हम लोग जूट भी कहते हैं, इसी को पटसन कहते हैं और इसी को गोल्डन फाइबर या फिर सुनहरा रेशा कहते हैं। इससे क्या किया जाता है, आपके घर में जो बोरी होती है, आटे की जो बोरी होती है वो इसी से बनती है। आटे की जो आपकी ये बोरी है आप देख रहे हैं, चावल की जो बोरी है, चटाई जो होती है वो भी इससे ही बनती है, जो धागे होते हैं रस्सी के वो भी इससे ही बनते हैं, आपको दिख रहे हैं। तो जूट मुख्य तौर पर आपको दिखता है कि सुनहरा रेशा या फिर पटसन कहलाता है और इससे आटे की बोरियां, चटाई, रस्सी वगैरह को बनाया जाता है। इसको बनाना थोड़ा मुश्किल है, इसमें ना उचित लागत की जरूरत होती है, पैसा ज्यादा लगता है दोस्तों। इसको अगर आपको बनाना है तो इसके अंदर आप देखते हैं कि पैसे की ज्यादा खपत लगती है, है ना, थोड़ी महंगी है।
तो जैसे अगर आप लोग मार्केट में जाएं और आपके पास जूट का बैग है तो ये आपको तकरीबन चालीस पचास रुपए का पड़ेगा। वहीं प्लास्टिक की थैलियां मौजूद हैं, ये सस्ती होती हैं, तो लोग प्लास्टिक को ज़्यादा पसंद करते हैं, है ना। लोग क्या करते हैं, प्लास्टिक और नायलॉन की जो थैलियां होती हैं उनको पसंद करते हैं, जूट की चीज़ों को पसंद नहीं करते। प्लास्टिक और नायलॉन पर्यावरण के लिए खतरनाक हैं, वो कभी नष्ट नहीं होती, हजारों साल लगेंगे नष्ट होने में। लेकिन जूट अच्छा है, लेकिन ये महंगा है, इसी वजह से लोग इसे उपयोग में नहीं लाते। तो जूट सुनहरा रेशा कहलाता है, इससे बोरी चटाई रस्सी बनती है, ज़्यादा महंगा होता है बनाना, और लोग जूट को कम इस्तेमाल करते हैं, नायलॉन और प्लास्टिक की चीज़ को ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि प्लास्टिक और नायलॉन आपको थोड़ा सस्ता दिखता है, ये थोड़ा सस्ता दिखता है। अगर आपको जूट का उत्पादन करना है दोस्त, तो उसके लिए ऐसे इलाके जहां पर पानी की अच्छी उपस्थिति हो, जैसे अगर आप लोग देखें ऐसे क्षेत्र जो समुद्र के पास होंगे, जैसे अगर आप लोग वेस्ट बंगाल को देखें, बंगाल की खाड़ी के पास है, तो भारत के ऐसे इलाके जहां पर आप देखते हैं कि जहां पर अच्छी पानी की निकासी हो और जहां पर अच्छी मिट्टी मौजूद हो, जलोढ़ मिट्टी आपको दिख जाती है यहाँ पर, तो उपजाऊ मिट्टी हो और अच्छी पानी की उपस्थिति हो, वहां पर पटसन या फिर जूट का उत्पादन किया जाता है। और भारत में जो हमारा वेस्ट बंगाल है, उसी के साथ जो हमारा बिहार इलाका है, उसी के साथ आप लोग देखते हैं कि जो उड़ीसा है, है ना, और जो हमारा मेघालय क्षेत्र है, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, हमारा जो मेघालय क्षेत्र है यहाँ पर मुख्य तौर पर हम लोग क्या करते हैं, अपने जूट के उत्पादन को करते हैं। क्लियर हुआ? तो ये हमारी एक अखाद्य फसल थी और इसकी पूरी विशेषताओं को हमने आप सभी के सामने बहुत ही अच्छे तरीके से प्रस्तुत किया है। तो भारत के अंदर जितनी भी हमारी फसलें हैं उनके बारे में तो हमने डिस्कशन किया। चैप्टर थोड़ा बड़ा है, है ना दोस्तों, घबराना नहीं है। भारत में किस तरीके से खेती की जाती है उसको देखा, भारत के अंदर अलग अलग तरीके की खेती के मौसम के आधार पर होती है, भारत की खाने वाली फसलें और भारत की अखाद्य फसलें, उनके बारे में डिस्कशन किया, कितने तापमान पर कितनी कितनी जरूरतों पर इनको पैदा किया जाता है उनको हमने देखा। अब कुछ और इस कृषि से संबंधित चीजें हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। आपके सामने लिखा हुआ है, जिसे हम लोग भूदान या फिर ग्रामदान के नाम से भी पुकार रहे हैं। जब भारत आजाद हुआ ना साल उन्नीस सौ सैंतालीस में, हमारा प्यारा भारत जब आजाद हुआ अंग्रेजों से, तो उस समय भारत के अंदर जो थी, जो स्थिति थी ना, वो बहुत ही खतरनाक थी। भारत के अंदर किसान तो थे लेकिन उनके पास जमीनें नहीं थी। बड़े बड़े जमींदार हुआ करते थे, उन जमींदारों ने पूरे पूरे गांवों को, एक गांव नहीं पूरे पूरे गांवों को, बड़े बड़े इलाकों को कब्जे में किया हुआ था। किसान मजदूरी तो करते थे लेकिन वो उनके जमींदारों के लिए मजदूरी किया करते थे, तो किसानों के पास जमीन नहीं थी। और इसी बात को ध्यान में रखकर आप लोग देखते हैं कि एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है विनोबा भावे। ये रहे विनोबा भावे जी, बहुत बड़े गांधीवादी थे, गांधी जी के विचारधारा को बहुत पसंद करते थे। इनको समझ में आया कि अगर भारत का उत्थान करना है, भारत को बेहतर करना है, तो हमारे किसानों के पास भी जमीन होनी चाहिए। और ये क्या करते हैं, जब भारत में पहली पंचवर्षीय योजना शुरू हुई, पंचवर्षीय योजना मतलब हर पांच साल सरकार प्लान बनाती थी। 1951 में जब भारत की सबसे पहली पंचवर्षीय योजना शुरू हुई तो इन्होंने बड़े बड़े जमींदारों से कहा कि जो भूमिहीन किसान है ना, आप उनको अपनी जमीन दान दे दो। आप दान दे दोगे तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा, आपके पास तो बहुत बड़ी जमीनें हैं, आप छोटी मोटी जमीनें इनको दे दीजिए। भूदान या फिर ग्रामदान की बात आचार्य विनोबा भावे ने की। और इनकी बात को सुनकर बहुत सारे जो बड़े बड़े जमींदार थे उन्होंने अपनी जमीन को दान दिया। और इसी वजह से आप देखें क्योंकि भारत के वो किसान जो भूमिहीन थे उनको अपनी जमीनें मिली, और जब उनको अपनी जमीनें मिली फिर वो उनको उनको उत्पादन करने लगे, सही तरीके से उत्पादन करने लगे, और फिर भारत में खेती मजबूत हुई, है ना। तो ये भूदान आंदोलन था जो आचार्य विनोबा भावे जी के जरिए शुरू किया गया था। जब भारत आजाद हुआ तो यहाँ के जो खेत थे, जो खेत खलिहान थे, वो बड़े अजीब से थे, है ना। सिस्टमेटिक तरीका नहीं था दोस्तों, चीजें बहुत ही उथल पुथल में थी। आप क्या देखते हैं कि भारत के अंदर जमीन को सुधारने की जरूरत हुई, जो हमारे खेत खलिहान थे उनको सुधारने की जरूरत हुई। क्या किया गया कि भैया अगर कोई गांव है तो उसमें एक जो किसान है उसका खेत यहां पर है मान लीजिए, और उसी किसान का दूसरा खेत यहां पर है, है ना। आप देखते हैं कि जो खेत थे वो आसपास नहीं थे, बीच में किसी और का खेत आपको दिख रहा है। तो खेतों को क्या किया गया, आप लोग देखते हैं कि इसकी मुख्य तौर पर आप लोग क्या देखते हैं कि इनको इनका प्रबंधन किया गया। क्या की गई दोस्तों, चकबंदी की गई। सरकार ने क्या किया, अब एक किसान है उसको यहां का भी ध्यान रखना है, वहां का भी ध्यान रखना है, वो यहां भागता है, फिर यहां भागता है, फिर यहां भागता है, फिर यहां भागता है, तो वो ज्यादा एफर्ट नहीं दे सकता, वो ज्यादा उत्पादन नहीं कर सकता। तो सरकार ने जो खेतों की सीमाएं थी उनको बदला, एक क्षेत्र को, एक किसान का जो इलाका था वो उसको उसी के पास दे दिया कि भैया यहीं पर तुम्हारा क्षेत्र होगा, चकबंदी से बोला जाता। तो सरकार ने मुख्य तौर पर क्या किया, जमीन को सुधारने की कोशिश की और जो सीमाएं थी ना उनमें बदलाव किया, और इसके जरिए क्या हुआ कि अब एक ही क्षेत्र में किसान को ध्यान रखने की जरूरत होती थी, जिससे ज्यादा उत्पादन होने लगा। ठीक है, तो इसके जरिए आप लोग देखते हैं कि भारत के अंदर कृषि प्रबंधन पर ध्यान दिया गया, जो क्षेत्र अलग अलग थे उनको मजबूत किया गया, सीमाओं में बदलाव किया गया, चकबंदी की गई, और इसके जरिए अब सारी जमीन को एक ही प्लॉट में ला दिया गया, और इससे आप लोग देखते हैं कि अब ज्यादा मात्रा में संतुलित उत्पादन होने लगा। ये तो किया ही किया गया, इसी के साथ साथ जो हमारी भारत की सरकार है तो कृषि सुधार किए गए आजादी के बाद, और कुछ चीजें की गई। क्या किया गया भारत के अंदर, क्योंकि 70% से ज्यादा जो लोग हैं वो खेती कर रहे हैं, तो इसी के लिए भारत के अंदर कृषि की यूनिवर्सिटीज बनाई गई। लोग क्या करते हैं, खेती के बारे में पढ़ते हैं, कैसे नए नए आविष्कार किए जा सकते हैं, कैसे के नई नई हमने चीजों को बना सकते हैं जिससे ज्यादा उत्पादन हो, अच्छे बीजों को बनाएं, अच्छी खाद को बनाएं। सरकार ने यूनिवर्सिटीज बनाई, इन यूनिवर्सिटीज के अंदर बच्चे पढ़ते हैं और इसके जरिए क्या किया जाता है, भारत की सरकार खेती को मजबूत करने की कोशिश करती है। जानवर जो हैं, जानवरों के लिए सरकार ने क्या किया, चिकित्सालय बनाए। चिकित्सालयों का मतलब है कि जो हमारे जानवर खेती बाड़ी में लगे हुए हैं इनके इलाज के लिए सरकारी अस्पताल बनाए, क्योंकि जो जानवर बीमार हुए हैं उनको इलाज सही तरीके से मिल सके, तो इनके लिए जानवरों को भी बनाया गया। और सरकार ने क्या करा भैया, मौसम की जानकारी भी दी। आप क्या देखते हैं कि सरकार ने मौसम की भी जानकारी दी, मौसम विभाग बनाया जो जो बताता है कब बारिश आएगी, कब तक सर्दी रहेगी। इसके जरिए अब किसानों को ज्यादा मदद मिलने लगी। ठीक है, तो सरकार ने, भारत की सरकार के द्वारा जो किए गए काम थे, यूनिवर्सिटीज बनाई, चिकित्सालय बनाए जानवरों के लिए और मौसम विभाग बनाया, जिनके जरिए हमारे जो किसान थे उनको खेती करने में फायदा मिला। अच्छा, भारत जो था वो मुख्य तौर पर खेती करने वाला देश रहा, लेकिन अगर हम लोग 1960-70 का समय देखें ना, 1960 और 1970 का जो समय रहा था, उसमें भारत में खेती तो लोग कर रहे थे, लेकिन हमारा जो उत्पादन था वो बहुत कम था। हमें अनाज अमेरिका से मंगवाना पड़ता था, पूरे देश में खाने के लिए अनाज नहीं था, बहुत शर्म की बात थी। और उसी समय आप देखते हैं कि एक व्यक्ति आते हैं जिनका नाम था एम एस स्वामीनाथन। यही है वो व्यक्ति बच्चों, इनके आभारी रहिए, इनके ऋणी रहिए। इन्होंने ही एक आइडिया दिया। क्या आइडिया दिया? इन्हीं के आइडिया को कहा जाता है हरित क्रांति। तो स्वामी जी ने क्या कहा, एम एस स्वामीनाथन जी ने, स्वामीनाथन जी ने बताया कि भैया हम ना अभी भी पुराने तरीके से खेती कर रहे हैं, हम लोग खराब बीजों का प्रयोग कर रहे हैं। तो स्वामीनाथन जी ने क्या किया, हम ना क्रांति लाएंगे, बदलाव लाएंगे। क्या करेंगे? तो एम एस स्वामीनाथन जी ने हरित क्रांति की शुरुआत की 1960 से 1970 के समय में, और इसके अंदर इन्होंने क्या किया, नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया। इन्होंने कहा कि हमें एडवांस टेक्नोलॉजी का प्रयोग करना होगा, हम ट्रैक्टर का प्रयोग करेंगे, अच्छे बीजों का प्रयोग करेंगे। तो मुख्य तौर पर क्या किया गया, अच्छे बीजों का प्रयोग किया गया, नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया, और इसके जरिए भारत में खेती की पैदावार को बढ़ाने की कोशिश की गई। क्या पैदावार बढ़ी? जी हां, आप जानकर बहुत आश्चर्यचकित रह जाएंगे कि इन्हीं के प्रयास से भारत का जो पंजाब और हरियाणा है, जो आज में बहुत ज्यादा कृषि संपन्न है, वो कैसे बन पाया? स्वामीनाथन जी ने जो ये हरित क्रांति की सोच दी थी, उसी के जरिए भारत के अंदर जो फसल की कमी थी वो खत्म हो पाई और भारत एक कृषि संपन्न देश बन पाया असलियत में, है ना। तो इस हरित क्रांति की वजह से ही भारत में बड़ी मात्रा में उत्पादन होने लगा और एक भारत जो दूसरे देशों से अनाज मांग रहा था, आज के समय में हम दूसरे देशों को देते हैं अनाज। तो ये हरित क्रांति की वजह से ही हो पाया था, जिसमें अच्छे बीजों को प्रयोग करने की बात की गई, अच्छी खाद का प्रयोग करने की बात की गई, और उसी के साथ साथ आप लोग देखते हैं कि अच्छी प्रकार की मशीन और तकनीक का प्रयोग करने की बात की गई, है ना। खेती में उत्पादन को बढ़ाने के लिए हरित क्रांति की गई। अब एक और क्रांति हुई थी, जैसे भारत में आप देखते हैं कि खेती की कमी दिख रही थी आपको, है ना, फसल हमारे पास ज्यादा मात्रा में थी नहीं, जितनी जनसंख्या थी उनके लिए पूरी नहीं थी। ऐसे ही भारत की जनसंख्या बढ़ रही थी, लेकिन सबके लिए पर्याप्त मात्रा में हमारे पास दूध नहीं था। अब इस दूध की जरूरत को पूरा पूरा करने के लिए कि हम जितने लोग हैं सब तक संतुलित मात्रा में दूध पहुंचा सकें, इसके लिए आप लोग देखते हैं कि भारत में श्वेत क्रांति शुरू की गई। क्या कहा जाता है दोस्तों इसको पेपर में? श्वेत क्रांति या फिर ऑपरेशन फ्लड भी कहा जाता है। तो दूध की मांग को पूरा करने के लिए, दूध की मांग को बढ़ाने के लिए, दूध के उत्पादन को बढ़ाने के लिए हमने क्या किया, आधुनिक मशीनों का प्रयोग किया। पहले पुराने तरीके से निकाल रहे थे, मशीनों के जरिए गाय और भैंस से दूध को निकाला जाने लगा, जिससे दूध कम खराब होता था, अच्छी खिलाई पिलाई दी जाने लगी। अब देखते हैं कि जानवरों को, तो ऑपरेशन फ्लड भी इसे कहा जाता है और श्वेत क्रांति भी इसे कहते हैं। श्वेत क्रांति यानी कि दूध के उत्पादन को बढ़ाने की क्रांति। और इसके अंदर हम लोग देखें कि अच्छे जानवरों को, अच्छे जानवरों को अच्छा खाना खिलाएंगे और आधुनिक तकनीक के जरिए दूध निकालेंगे। तो इस क्रांति को शुरू करने वाले व्यक्ति रहे थे अमूल कंपनी के मालिक, आप सभी को पता है Amul the taste of India, Verghese Kurien ji ने शुरू किया था। और इसी की वजह से, इन्हीं की वजह से आप देखते हैं कि भारत एक दूध संपन्न देश बन पाया, इनका बड़ा योगदान रहा। ठीक है, तो श्वेत क्रांति भारत में दूध के उत्पादन को बढ़ाने के लिए की गई थी।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, भारत में एक और प्रकार की क्रांति हुई है, आपके पेपर में पूछी जाती है, इसको हम लोग कहते हैं पीली क्रांति, है ना, पीली क्रांति। पीली क्रांति का मतलब हुआ कि भारत तिलहन, तिलहन का मतलब क्या है, जिनको हम लोग तेल के तौर पर, जिनसे तेल भी निकलता है और जिनको खाते भी हैं, तो भारत को और संपन्न बनाए, भारत को तिलहन के मामले में और मजबूत बनाए, भारत के अंदर पीली क्रांति हुई, पीले क्रांति हुई और इसके जरिए क्या किया गया, भारत को आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश की गई तिलहन के अंदर। लगभग आप लोग देखते हैं कि मुख्य तौर पर भारत में 23 राज्यों के 337 जिलों को चुना गया, 337 जिलों को चुना गया और यहां पर उनको अच्छी खाद दी गई, अच्छी प्रकार की मशीनें दी गई, अच्छे संसाधन दिए गए और इसके जरिए भारत को तिलहन उत्पादन बनाया गया। ठीक है, तो आप देखते हैं कि भारत को तिलहन उत्पादन बनाने में ये पूरा का पूरा आप योगदान देखते हैं। ठीक है जी, तो हरित क्रांति क्या थी वो हमने देखा, पीली क्रांति क्या थी वो हमने देखा, उसी के साथ भारत सरकार ने भूमि सुधार के लिए क्या क्या काम किया उनको देखा। अब भारत के अंदर हरित क्रांति हुई जिससे भारत की फसल अच्छी हुई, श्वेत क्रांति से दूध बढ़ गया, पीली क्रांति से हमारे पास तिलहन बढ़ गया। उसी के साथ साथ भारत के अंदर क्या किया गया दोस्तों, आप देखते हैं कि भूमि सुधार की चीजों पर ध्यान दिया गया। भूमि सुधार का मतलब क्या है कि जितनी हमारे पास जमीन है इसको और बेहतर करें और जो हमारे किसान भाई परेशान है ना उनको अच्छा जीवन दे सकें। आप देखते हैं कि साल 1980 से साल 1990 का ये जो 10 सालों का समूह रहा है, इसमें सरकार ने बहुत बड़े बड़े काम किए। क्या किए भैया? सबसे पहला काम यह किया कि सरकार टेक्नोलॉजी को लेकर आई, तकनीक को लेकर आई। जैसे आज के समय में आप घर बैठे हुए हमें देख पा रहे हैं अपने फोन के अंदर, है ना। कभी आज से 10 साल पहले कोई कल्पना कर सकता है ये ये संभव ही नहीं था। टेक्नोलॉजी आई, जीवन बदला, चीजें बेहतर हुई, घर बैठे बैठे आप अच्छी शिक्षा को प्राप्त कर पा रहे हैं। ऐसे ही हमारी सरकार ने तकनीक को शामिल किया खेती के अंदर और उस खेती को, तकनीक को, टेक्नोलॉजी को शामिल कर कर खेती को बढ़िया करने की कोशिश की। सबसे पहले जो हमारे किसान थे ना, इनको नुकसान बहुत होता था, फसल खराब हो जाती थी, है ना, बाढ़ आ जाती थी, सूखा पड़ता था, चीजें खत्म हो जाती थी। और इसीलिए सरकार ने क्या किया, जितने भी हमारे किसान थे परेशान रहते थे, जिनकी फसल खराब हो जाती थी, इनकी फसल का बीमा किया। बीमा का मतलब आपने फसल उगाई है, आपकी जो फसल है वो सिक्योर है, अगर घाटा होगा तो हम इसको आपको हर्जाना दे देंगे। तो सरकार किसानों की मदद करने के लिए उनकी फसलों का बीमा करने लगी, इंश्योरेंस करने लगी, और आप अपनी इंश्योरेंस को करा लो, अपनी फसल का इंश्योरेंस कराओ और उसके जरिए अपनी फसल को बेहतर किया। सरकार ने और क्या किया, सरकार ने किसानों को अगर फसल उगानी होती थी, किसानों के पास पैसे नहीं थे और किसान क्या करते थे कि जो गांव के जमींदार थे उनसे पैसा लेते थे, जमींदार लोग लूटते थे। सरकार ने क्या किया, सरकार ने कहा कि भाई किसानों के लिए बैंक बनाएंगे, किसानों को क्रेडिट कार्ड देना शुरू कर दिया। सरकार ने किसानों को क्रेडिट कार्ड दिया, आसानी से क्रेडिट कार्ड को जाओ, एटीएम में डालो, पैसा निकालो और अपनी फसल को लगाओ। तो सरकार ने क्या किया, आसानी के साथ सस्ती दरों पर, है ना, बहुत कम मात्रा में कर्ज देकर मुख्य तौर पर क्या करा, किसानों से कहा कि आप क्या कर सकते हैं, आप कर्ज ले सकते हैं और इस कर्ज के जरिए क्या कर सकते हैं, अपनी फसल को उगा सकते हैं। उसी के साथ जो हमारे किसान भाई थे बैंक जाने से घबराते थे, उनको डर लगता था, बहुत ज्यादा कागजी कार्रवाई होती थी, बहुत सारी फॉर्म जमा करने पड़ते थे। सरकार ने कहा ज्यादा फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, जाओ हमारे साथी वहां मौजूद होंगे, वो आपकी पूरी मदद करेंगे। तो किसानों को क्रेडिट कार्ड दिए गए, उनको कर्ज दिया सरकार ने, जिसके जरिए किसान फसलों को उगा सकें और सरकार उनका इंश्योरेंस करने लगी इसके जरिए उनकी फसलों का, जिससे किसानों को जो होने वाला नुकसान था उसको कम किया गया और किसानों के जीवन को बेहतर करने की कोशिश की गई। इसी के साथ सरकार ने किया गया, सरकार ने किसानों की सोच को बदला। क्या किया भैया, आप सभी को पता है दूरदर्शन होता है और दूरदर्शन के अंदर कृषि दर्शन, कि कौन से समय में कौन सी फसल को उगाएं, इसके टेली आप देखते हैं कि प्रोग्राम आते हैं दूरदर्शन पर। इसके जरिए सरकार किसानों को एजुकेट करने लगी, उनको समझाने लगी कि कैसी फसल को उगाएं, कौन सी मिट्टी का प्रयोग करें, किस प्रकार के बीजों का प्रयोग करें। तो टीवी के जरिए, दूरदर्शन के जरिए सरकार ने ऐसा किया। रेडियो पर प्रोग्राम दिए गए जिसके जरिए कृषि संबंधी चीजों बुलेटिन दिए गए जिससे किसान इनको समझकर ज्यादा उत्पादन कर सकें। और सरकार ने क्या किया, एमएसपी, न्यूनतम जो समर्थन मूल्य होता है कि आपकी जो भी फसल है बाजार में कोई खरीदे ना खरीदे, इसकी कीमत तय कर दी है हमने, आप हमारे बाजारों को आके बेच सकते हैं, सरकारी गोदाम में भेज सकते हैं, ठीक है। और इसके जरिए जो बिचौलिए लोग थे, जो किसानों को लूटा करते थे, उनको भी सरकार ने हटाया। तो किसानों को उनसे उनकी जो फसल थी उसको न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सरकार खरीदने लगी, मौसम संबंधी जानकारी देने लगी, यूनिवर्सिटीज बना दी, जानवरों को यूनिवर्सिटीज बनाई गई, क्रेडिट कार्ड दिया जाने लगा और इसके जरिए आप लोग देखते हैं जो किसान थे उनको पूरे तौर पर मजबूत करने की कोशिश की गई। अब आज के समय में सरकार ने ये सब चीजें तो करी है ना, सन 1980 से सन 1990 के बीच में ये सब चीजें की गई, इसमें जीवन तो बेहतर हुआ किसानों का, लेकिन अगर आज के समय में हम लोग देखें क्या सच में जीवन बेहतर हो पाया है, है ना। चलिए एक एक कर कर इस बिंदु को हम लोग आप सभी के साथ डिस्कस करते हैं दोस्तों। अगर हम लोग देखें कि वर्तमान समय में जो हमारी कृषि है ना, उसके हालात अच्छे नहीं है। जी हाँ, ऐसा क्यों है भाई? भारत में लगभग 70% लोग खेती में लगे हुए हैं, है ना। और आप देखें कि जो भारत के अंदर लोग खेती के अंदर लगे हुए हैं ना, इनको अंतरराष्ट्रीय बाजारों से बहुत टक्कर मिल रही है। दूसरे देशों का अनाज आ रहा है, दूसरे देशों का आप देखते हैं कि चावल, गेहूं, बाजरा आ रहा है और इससे जो हमारे देश के किसान हैं उनके लिए कंपटीशन बढ़ गया है। आप देखते हैं कि भारत के अंदर दूसरे देशों का जो सामान आ रहा है उससे हमारे किसानों के लिए उन सामानों के सामने खड़े हो पाना थोड़ा टक्कर हो रही है, क्योंकि उनके पास आप देखते हैं कि ज्यादा अच्छी टेक्नोलॉजी है। उसी के साथ अब ना कोई किसान बनना नहीं चाहता। मैं आपसे पूछूं कि आप किसान बनना चाहते हैं, जितने बच्चे हमारे साथ हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, क्या आप सच में खुद किसान बनना चाहेंगे? नहीं। अब आप देखते हैं कि जो भावी पीढ़ी है वो इस काम की तरफ नहीं जा रही है, तो इसमें अब रोजगार कम है, तो लोग इस प्रोफेशन को नहीं अपना रहे हैं, लोग अब इस काम को नहीं अपना रहे हैं, जिससे किसानों की संख्या में आपको कमी आती हुई दिख रही है आज के समय में, ठीक है। बाहर से आने वाला सामान टक्कर दे रहा है और उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि अब लोग किसानी करना नहीं चाहते, इस वजह से चीजें बहुत तेजी के साथ आप देखते हैं कि खराब होती चली आ रही हैं।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पर रोजगार के अवसर कम आपको दिख रहे हैं। उसी के साथ साथ हम लोग देख रहे हैं कि दोस्तों इस कृषि वाले क्षेत्र के अंदर मुख्य तौर पर ज्यादा लोगों को रोजगार नहीं मिलने की वजह से जो कृषि की वर्तमान स्थिति है वो बहुत ही भयावह है, है ना। तो जो बाहर से आने वाला इंटरनेशनल बाजार है, बिजनेस है, वो भारतीय किसान को कमजोर कर रहा है। और उसी के साथ साथ सरकार कोशिश तो कर रही है कि किसानों के जीवन को बेहतर किया जा सके, लेकिन जो बदलाव और कोशिश किए जा रहे हैं वो उतनी ज्यादा बेहतर नहीं है। अब यहां तक तो हमने इस चीज को आपके सामने रख दिया दोस्तों। अब पेपर से संबंधित दो चित्र आपके सामने हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है, इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। ये जो लोग आपके सामने दिख रहे हैं दोस्तों, आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, है ना, कौन है ये लोग? ये हमारे ही पूर्वज हैं, भारतीय ही हैं, है ना, भारतीय ही हैं। भारत एक ऐसा देश हुआ करता था अंग्रेजों के समय में जहां पर बहुत ज्यादा अकाल पड़ा करता था, सूखा पड़ जाया करता था, नदियां खत्म हो जाती थी, पानी खत्म हो जाता था, जानवर मर जाते थे और मनुष्य कुछ इस हाल में हो जाते थे। तो जब भारत को आजाद हुआ भारत, उस समय यह डिसाइड किया गया कि भाई ऐसा दोबारा ना हो भारतीयों के साथ। सरकार ने क्या किया, सरकार ने यह सोचा कि हमें क्या करना होगा, हमें ना खाद्य सुरक्षा करनी होगी। क्या करना होगा, हमें खाद्य सुरक्षा करनी होगी। और खाद्य सुरक्षा का मतलब क्या है कि हम ना खाने को संभाल के रखेंगे, कभी अकाल पड़ जाए, चीजें खत्म हो जाएं तो ऐसा हाल ना हो जाए, लोग इतने परेशान ना हो जाएं। इसके लिए क्या किया गया, आजादी के बाद भारत में खाद्य सुरक्षा की कोशिश की गई। अब खाद्य सुरक्षा के लिए क्या किया गया, किन किन चीजों को किया गया, भारत के अंदर जो हमारा हर समाज का व्यक्ति है, अमीर से अमीर और गरीब से गरीब, हर व्यक्ति तक अनाज पहुंच सके, है ना, और ऐसी स्थिति भारत में ना हो, इसके लिए क्या किया गया, आजादी के बाद भारत की सरकार ने दो चीजें की। सबसे पहले बफर स्टॉक पर काम किया और सार्वजनिक वितरण प्रणाली पर काम किया। अब ये बफर स्टॉक क्या है और सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या है, इसको मैं एक एक कर कर आप सभी के साथ डिस्कस करता हूं कि देश का हर व्यक्ति पेट भरकर खाना खाए, इसके लिए सरकार ने क्या किया, खाद्य सुरक्षा की, हम खाने को सुरक्षा देंगे। सबसे पहले बफर स्टॉक क्या है इसको देखते हैं दोस्तों, ठीक है भैया। बफर स्टॉक का मतलब यह है कि भारत के अंदर एक संस्था बनाई गई जिसे कहा जाता है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। ये भारत के अंदर जो हमारे खाने अनाज होता है उसको संभाल कर रखती है। तो भारत में एक संस्था है जो क्या कहती है, जो किसानों से कहती है कि आप जो सामान बेच रहे हैं ना, आप हमें दे दीजिए, सरकार को बेच दीजिए। और सरकार क्या करती है, सरकार इनको बफर के तौर पर, बफर का मतलब क्या होता है, सुरक्षित रखती है। तो जो जितनी भी फसल पैदा होती है, आप देखते हैं कि जो हमारे सरकार है, जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है, अपने गोदाम के अंदर रख लेता है, है ना। और फिर क्या होता है दोस्तों, इस गोदाम के अंदर रखने की वजह यह होती है कि कभी मान लो कोई समस्या आ जाए तो हम लोग उस अनाज का प्रयोग कर सकते हैं। तो बफर स्टॉक के अंदर मुख्य तौर पर क्या किया जाता है, आप लोग देख रहे हैं, बफर स्टॉक का मतलब होता है कि खाद्यान्न जो है, खाने पीने की जो चीजें हैं, उनको संभाल कर रखा जाता है और सरकार इसमें कमी नहीं आने देती। और इनका प्रयोग कब किया जाता है, जब कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है। याद है कोरोना का समय, जब बाजार बंद थे, दुकानें बंद थी, हर मार्केट बंद थी, तो सब तक अनाज पहुंचाया जा रहा था, सबको अनाज दिया जा रहा था, सबको सरकार अनाज दे रही थी, गेहूं चावल दे रही थी। कहां से आ रहा था वो? खेत सब चीजें तो बंद थी, हमारे पास वो बफर स्टॉक ही था। आप देखते हैं कि जब कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है, जब युद्ध होता है, कोई बीमारी आ जाती है, उस समय में जो हमारा ये बफर स्टॉक होता है, जो हमने सुरक्षित रखा हुआ होता है, इसका प्रयोग किया जाता है। क्योंकि अगर हम संभाल कर नहीं रखते बफर स्टॉक में, अगर हमारे पास अनाज नहीं होता तो हमारी स्थिति भी फिर इसी तरीके से हो जाती है ना। तो सरकार अनाज को सुरक्षित रखने के लिए बफर स्टॉक इसको जमा करती है, इकट्ठा रखती है, ताकि आपदा के समय में इसका प्रयोग किया जा सके। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका कहलाता है सार्वजनिक वितरण प्रणाली। अब ये सार्वजनिक वितरण प्रणाली का मतलब क्या है दोस्तों? सार्वजनिक वितरण प्रणाली का मतलब है कि भारत के अंदर जो भी गरीब लोग हैं, है ना, जो बाजारों से सामान नहीं ले सकते, बाजार में चावल चालीस पचास रुपए किलो है, सरकार क्या करती है? सरकार ने सरकारी दुकानें खोल दी। इन सरकारी दुकानों पर आप जाओ और अगर आप गरीब हैं, आपके पास राशन कार्ड है, आप जाएंगे, राशन कार्ड दिखाएंगे और सरकार आपको सस्ती दरों पर अनाज देगी। क्या किया जाता है? सस्ती दरों पर अनाज दिया जाता है। दो रुपए किलो चावल, दो रुपए किलो गेहूं, दो रुपए किलो चीनी दी जाती है। तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली का मतलब है कि देश के अंदर वो लोग जिनके पास राशन कार्ड है, वो जो गरीब हैं, वो इन सरकारी दुकानों से क्या कर सकते हैं? सस्ती दरों पर, सस्ते दामों पर अनाज को ले सकते हैं। बाजार में बहुत महंगे हैं, सरकार यहां पर सस्ती दरों पर क्या करती है? अनाज को देती है। और ये सभी चीजें क्या है, आप सभी को पता है, जो भारत में गरीबी रेखा से नीचे लोग हैं, जो गरीब हैं, उनको इसके जरिए राशन कार्ड दिया जाता है और उस राशन कार्ड के जरिए ही लोग क्या करते हैं, इसकी ध्यान रखते हैं। तो भारत में बफर स्टॉक को ध्यान रखने की जिम्मेदारी कि अनाज उन गोदाम में भरा रहे, वो भी हमारी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया करती है। और हर व्यक्ति तक, जो हमारा गरीब व्यक्ति है, उन तक सस्ती दरों तक अनाज पहुंचे, राशन पहुंचे, उसकी जिम्मेदारी भी आपको दिखता है कि हमारी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया की ही होती है। ठीक है, अब यहां से आगे बढ़ते हुए दोस्तों आप सभी को लेके चलेंगे हमारी इस बिंदु की तरफ, जिसे कहा जा रहा है क्या, जिसे हम लोग कह रहे हैं वैश्वीकरण। और वैश्वीकरण का मतलब क्या है कि दुनिया में ना एक देश का सामान दूसरे देश में आने लगा। भैया अमेरिका का सामान भारत आने लगा, भारत का सामान यूरोप जाने लगा, यूरोप का सामान आपको दिखता है कि ऑस्ट्रेलिया जाने लगा, अफ्रीका का सामान साउथ अमेरिका जाने लगा। दुनिया के जो बाजार थे वो एक दूसरे के लिए खुल गए। तो इस वैश्वीकरण से कृषि पर क्या प्रभाव हुआ है ना, आप देखें कि जो दुनिया के अलग अलग देशों के लोग थे वो भारत में आया करते थे। वो भारत में क्यों आया करते थे? क्योंकि भारत में मसाले थे। भारत मसालों के मामले में बहुत अच्छा था। और अंग्रेज जो भारत में आए थे उनको आने का उद्देश्य यही था कि भारत के जो मसाले हैं उनको ले, क्योंकि वहां पर उगते नहीं थे। भारत में रुई हुआ करती थी जिससे कपड़े बनते थे, भारत में नील उगता था जिसमें जिससे कपड़े को रंगा जाता था। तो ये सभी चीजें भारत में थी और इसी वजह से ये सभी लोग भारत के अंदर आ, आ रहे थे, है ना। शुरुआत जो भारत पर आक्रमण हुआ, कब्जा हुआ, इसका उद्देश्य यही था। अब जब आजादी मिल गई उसके बाद फिर बाजार एक दूसरे के साथ मिलते चले गए, और फिर क्या हुआ कि ये जो यूरोप के देश थे ना, ये ज्यादा प्रगतिशील हो गए, ज्यादा एडवांस हो गए, इनके पास मॉडर्न टेक्नोलॉजी है। क्या भारत के हर किसान के पास इस तरीके के ट्रैक्टर है? नहीं। भारत की अधिकतर जनसंख्या अभी भी प्राचीन तरीके से आपको दिख रहा है कि खेती कर रही है। तो वैश्वीकरण के हो जाने से जब दूसरे देशों का सामान, दूसरे देशों की आप देखते हैं कि जो पदार्थ हैं जब वो हमारे देशों में आने लगे तो हमारे किसानों के लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि वो उनके साथ प्रतिस्पर्धा नहीं कर पा रहे, कॉम्पिटिशन नहीं कर पा रहे। भाई ये मशीन से बढ़िया बढ़िया अच्छी क्वालिटी का सामान बना लेते हैं, हमारे किसान पुराने तरीके से अभी लगे हुए हैं, वो कोशिश तो करते हैं अपितु वो ज्यादा मात्रा में उतना अच्छा सामान नहीं बना पा रहे हैं। और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में आप लोग देखते हैं कि हाँ, भारतीय सामान को पसंद तो किया जाता है, लेकिन क्योंकि ये ज्यादा मात्रा में नहीं उगा पाते, इसीलिए भारत के जो हमारे किसान हैं, भारतीय जो उत्पाद हैं, उनके लिए कहीं ना कहीं चीजें बहुत ज्यादा मुश्किल हो रही हैं। ठीक है, क्योंकि ये मशीनों से बनाते हैं तो ये अपने पदार्थ को, अनाज को, गेहूं को सस्ता बेचते हैं बाहर से जो आने वाले लोग हैं। और भारत के लोग आपको दिखता है कि प्राचीन तरीके से बना रहे हैं, है ना, अभी भी, तो इसीलिए इनका जो सामान होता है, अनाज होता है, वो थोड़ा महंगा होता है, तो कंपटीशन ज्यादा है। हमारे पास अभी भी ज्यादा हर किसान के पास अच्छी मात्रा में खाद नहीं है, सुरक्षा नहीं है, जिससे आप लोग देखते हैं कि जो वैश्वीकरण की वजह से भारतीयों को ज्यादा फायदा पूरे तौर पर आप देखते हैं कि नहीं हो पा रहा है। ठीक है, तो इसका एक ज्यादा अच्छा इंपैक्ट आपको नहीं दिखता। लेकिन कुछ फायदे भी हुए हैं वैश्वीकरण से। क्या इस ग्लोबलाइजेशन की वजह से दूसरे देशों की चीजें जब हमारे यहाँ आ रही हैं तो हमें उनके उनकी तकनीक के बारे में पता चल रहा है। ये जो हरित क्रांति भारत में आई, ये जो हरित क्रांति भारत में आई, ये आ, आई ही कैसे दोस्तों? आप देख पा रहे हैं कि ये वैश्वीकरण की वजह से ही पूरे तौर पर भारत में आपको आती हुई दिखी। तो वैश्वीकरण की वजह से आप देखते हैं कि जो सिंचाई की व्यवस्था थी, लोगों तक नई नई इंफॉर्मेशन आई, वो वैश्वीकरण के प्रारूप में ही आप मुख्य तौर पर क्या देख पा रहे हैं कि हमारे देश के अंदर पहुंच पाई। तो अलग अलग देशों के जो बने हुए अच्छे अच्छे सामान थे वो हमारे देश में आए, हमारे देश के किसानों को इन देशों के अंदर जो मौजूद तकनीक थी उसके बारे में पता चला। और अब अच्छे बीज भी क्या है, वैश्वीकरण की वजह से इन देशों के जो अच्छे बीज थे वो भी हमारे देश के अंदर आने लगे। और जिससे बड़े तौर पर आप लोग देखते हैं कि जो हमें कंपटीशन तो मिल रहा है, लेकिन हमारे देश के जो लोग हैं उनको अच्छी पदार्थ भी मिल रहे हैं। तो किसानों के लिए थोड़ी समस्या है, अभी तो लोगों के लिए ये काफी फायदेमंद आपको होता हुआ दिख रहा है। ठीक है जी, और यहां तक हमने आप सभी के साथ ये जो पूरा का पूरा आपका चैप्टर रहा उसको आप सभी के सामने प्रस्तुत किया। तो कृषि वाला जो चैप्टर था, कृषि किस तरीके से होती है, भारत की मुख्य फसलें, वैश्वीकरण के प्रकार, हरित क्रांति, पीली क्रांति, इसको हमने अच्छे तरीके से डिस्कस किया। अब इसी आशा के साथ कि आप सभी बच्चों को हमारी आज की क्लास आई होगी पसंद। आप लोगों से मुलाकात करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। आप सभी बच्चों को क्या करना है, उस चैप्टर को बताना है जिसको आप लोग अपनी अगली क्लास में करवाना चाहते हैं, चाहे भूगोल का हो, चाहे राजनीतिक विज्ञान का हो, चाहे इतिहास का हो, चाहे अर्थशास्त्र का हो। जिस चैप्टर की होगी सबसे ज्यादा डिमांड उसी को आपके सामने रखेंगे। तो बच्चों आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी बच्चों से मुलाकात करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में।